हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सब। मैं सत्यम प्रशांत कौशल आ गया हूं क्लास 11 Physics का ग्रेविटेशन वाले चैप्टर का एक नया लेक्चर लेके, जिसमें मैं आज आपको पढ़ाने जा रहा हूं Escape Velocity क्या होती है, इसका फॉर्मूला क्या होता है और उस फॉर्मूले की डेरिवेशन कैसे करते हैं। साथ ही साथ इस लेक्चर में पढ़ेंगे what is the relation between orbital velocity and escape velocity. ये लेक्चर इंपॉर्टेंट है जो बच्चे क्लास 11th में हैं या जेईई और नीट जैसे एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं। जीरो से लेके एडवांस लेवल तक के सारे concept, all type of numerical सब कुछ सॉल्व करवाया जाएगा। बस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। I hope आपने मेरा प्रीवियस लेक्चर तो पढ़ा ही होगा Orbital Velocity के ऊपर। अगर नहीं देखा है तो जाके देख सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूँ। वो लेक्चर देख लोगे तो बहुत ही ईजी हो जाएगा Escape Velocity को समझना। बच्चों भाई प्रीवियस लेक्चर में मैंने स्टार्टिंग के 10 से 15 मिनट के अंदर आपको बेसिक कॉन्सेप्ट बताए थे, जिसमें बताया था कि Orbital Velocity क्या होती है और थोड़ा बहुत Escape Velocity के बारे में भी बताया था। वो लेक्चर नहीं देखा तो जाके देख लीजिए। अगर वो भी देखने का मन नहीं है आप यहाँ से ही कंटिन्यू कर सकते हैं। मैं क्या करूँगा, बेसिक से आपको जो मैंने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ाया था 10-5 मिनट के अंदर वो रिवाइज करा देता हूँ, तब आपको Escape Velocity के फॉर्मूले की डेरिवेशन बताऊंगा, सब कुछ बताऊंगा। क्लियर? तो देखिए बच्चों, इसकी जो डेफिनेशन लिखी है इसको एक्सप्लेन करने से पहले आइए थोड़ा बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट आपके तेज कर देते हैं। मान लीजिए हमारे पास ये कोई एक प्लेनेट है, जनरली अर्थ होता है, और इस अर्थ के सरफेस से स्मॉल हाइट पे एक कोई कैनन रखी है। अब ये कैनन क्या होती है? तोप, जो एक बॉडी को रिलीज करेगी किसी Velocity से। तो मान लेते हैं इस तोप ने एक बॉडी को रिलीज किया है किसी Velocity से और उस Velocity को हम स्मॉल v बोल देते हैं। अच्छा, अब आपको पता है, अगर मैं आपसे पूछूं कि ये बॉडी कहाँ जाएगी, इसका पाथ क्या होगा, किस किस पाथ को फॉलो करेगी, क्या पता ये बॉडी की Velocity बहुत कम हो कि यहीं से जाए गिर जाए इसके अर्थ के सरफेस पे, या इस बॉडी की Velocity और थोड़ी इंक्रीज कर दें तो क्या पता ये बॉडी के पास Orbital Velocity आ जाए और ये बॉडी इस अर्थ के अराउंड सर्कुलर पाथ पे मूव करने लगे। क्योंकि आपने पढ़ी थी Orbital Velocity क्या होती है, the minimum velocity given to the body and it will perform the circular motion around the planet. अच्छा, समझ गए कि नहीं समझ गए? अच्छा, मान लीजिए हमने इसकी बॉडी को और ज्यादा स्पीड दे दी, Velocity को और इंक्रीज कर दिया, तो क्या पता ये सर्कुलर पाथ पे रिवॉल्व ना करे, क्या पता ये इलिप्टिकल पाथ पे रिवॉल्व करे अराउंड the earth.
और ये भी हो सकता है कि अगर हम इस बॉडी की Velocity को और बढ़ा दें, बहुत ज़्यादा Velocity दे दें, तो क्या पता ये बॉडी इस अर्थ को छोड़ करके Escape कर जाए, इन्फिनिटी पे चली जाए। ये सारी पॉसिबिलिटी हो सकती हैं। तो उसके वजह से इस बॉडी के कुछ पाथ मिलेंगे, क्या पता पैराबोलिक पाथ फॉलो करे, सर्कुलर पाथ फॉलो करे, एलिप्टिकल पाथ फॉलो करे, ये सारी बातें हो सकती हैं। तो उसके लिए क्या समझना पड़ेगा, Orbital velocity क्या होती है और Escape Velocity की वैल्यू क्या होती है। आइए ध्यान से देखते हैं। Previous Lectures में मैंने आपको बताया था Orbital velocity को हम VO से रिप्रेजेंट करते हैं या V नॉट बोल सकते हैं। इसको निकालने का फॉर्मूला मैंने आपको बताया था, ये होता था अंडर रूट जी आर। अगर हमारा प्लेनेट अर्थ है तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी बच्चों अर्थ की कितनी होती है, 9.8 होती है, और रेडियस ऑफ अर्थ 6400 किलोमीटर होता है। जी और आर की वैल्यू को रखोगे अंडर रूट के अंदर और इसको जब सिंप्लीफाई करोगे तो Orbital velocity की जो वैल्यू निकल के आती है बच्चों वो होती है 8 किलोमीटर पर सेकेंड। भैया ये Velocity बहुत ज़्यादा Velocity है, कितना, 8 किलोमीटर पर सेकेंड, यानी कि एक सेकेंड में 8 किलोमीटर का डिस्टेंस ये बॉडी कवर करेगी। क्या ये बात समझ में आई कि नहीं? अच्छा, आइए बात करते हैं Escape Velocity क्या होती है, इसका फॉर्मूला क्या होता है। Escape Velocity निकालने का बच्चों फॉर्मूला होता है अंडर रूट टू जी आर। क्या होता है? Under root two G R. अभी ये मत सोचिएगा ये फॉर्मूला कैसे आया, इसकी डेरिवेशन आगे बताएंगे। क्लियर? फिर से आप यहां पे अंडर रूट के अंदर जो भी है उसको सॉल्व करोगे, जी की वैल्यू रख देना, रेडियस ऑफ अर्थ रख देना, और इसको सॉल्व करोगे तो जो बेटा आपकी Escape Velocity निकल के आती है वो है 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड, यानी कि एक सेकेंड में 11.2 किलोमीटर डिस्टेंस ये बॉडी कवर करेगी अगर हमने उसको Escape Velocity दे दी है। क्या ये बात समझ में आई कि नहीं? अच्छा, आइए ध्यान से देखते हैं जो हमने Velocity दी है इस बॉडी को थ्रू द कैनन दी है। अच्छा, और उस Velocity को हम स्मॉल we से बोल रहे हैं। मान लीजिए आपने जो बॉडी की Velocity दी है वो किसके बराबर दी है, v is approximately equal to, मान लेते हैं Orbital velocity VO। VO कितना है Orbital velocity? 8 kilometre पर सेकेंड। अगर आपने इस बॉडी को 8 किलोमीटर पर सेकेंड दे दिया तो ये बॉडी क्या करेगी? नोट करिएगा, ये बॉडी इस अर्थ के अबाउट सर्कुलर पाथ पे रिवॉल्व करेगी। अच्छा, इसका मतलब क्या है कि उस केस में बॉडी का पाथ कैसा होगा? सर्कुलर पाथ होगा। क्या होगा? सर्कुलर पाथ होगा। कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो चलिए वो सर्कुलर पाथ ड्रॉ कर लेते हैं। तो होगा क्या, जब आप इसको Orbital velocity दोगे तो ये बॉडी इस अर्थ के अबाउट क्या करेगी? रिवॉल्व करेगी। किस पाथ पे? सर्कुलर पाथ पे। अब पता नहीं सर्कुलर पाथ बना है कि नहीं बना है।
ठीक है, आप एकदम प्रिंट तो कर नहीं सकते, डिजिटल बोर्ड तो है नहीं, ठीक है। तो मान लीजिए आपने इस बॉडी को एक Velocity दी थी और वो v Velocity किसके बराबर है, Orbital velocity, यानी कि 8 किलोमीटर पर सेकेंड। तो ये बॉडी क्या करेगी, इस अर्थ के अबाउट सर्कुलर पाथ पे रिवॉल्व करेगी। क्या करेगी, सर्कुलर पाथ के अबाउट रिवॉल्व करेगी। क्या ये बात समझ में आई कि नहीं? पक्का? अच्छा, मान लीजिए आपने अपनी Velocity जो इसको दी है v, इसकी Velocity को और इंक्रीज कर दिया, Orbital velocity से भी ज्यादा इंक्रीज कर दिया। अच्छा, तो देखते हैं वो क्या होगा। मान लीजिए आपने जो v Velocity दी है that is greater than orbital velocity, that is greater than orbital velocity but less than escape velocity, but less than escape velocity. इसका मतलब क्या है, यानी कि Orbital velocity यानी कि 8 किलोमीटर पर सेकेंड और Escape Velocity यानी कि 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। इसका मतलब यह है कि जो आपने Velocity दी है Orbital velocity से ज्यादा है but less than escape velocity है, यानी कि 8 और 11.2 के बीच में आपकी Velocity है। जैसे 8.5 हो सकता है, 9 किलोमीटर पर सेकेंड, 10 किलोमीटर पर सेकेंड। अगर ये Velocity देते हो तो उस केस में बॉडी का कैसा पाथ फॉलो होगा, कैसा पाथ फॉलो होगा, आइए ध्यान से देखते हैं। तो उस केस में बॉडी, नोट करिएगा, इलिप्टिकल पाथ पे रिवॉल्व करेगी। क्या करेगी, इलिप्टिकल पाथ पे रिवॉल्व करेगी। बोलिए कैसा कर्व मिलेगा, इलिप्टिकल पाथ कह लो या इलिप्स मिलेगा। क्लियर हुई बात कि नहीं? अच्छा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो आइए वो पाथ को ड्रॉ कर लेते हैं। तो ध्यान से देखिए, ये हमारा सर्कुलर पाथ था, तो ये हमारा इलिप्टिकल पाथ होगा। ये, ये हमारा, ठीक है, ये इलिप्टिकल पाथ है। इलिप्टिकल पाथ आपको पता होगा थोड़ा सा बेंड होता है, सर्कुलर नहीं होता है। क्लियर? पहले केस में आपने देखा कि आपकी बॉडी का कैसा पाथ है, सर्कुलर पाथ है। फिर आपने देखा इलिप्टिकल पाथ है, क्या है, इलिप्टिकल पाथ है। समझ गया। अच्छा, सर्कुलर पाथ और इलिप्टिकल पाथ थोड़ा बहुत तो आपको इसके बारे में आइडिया होगा। सर्कुलर पाथ कैसा होता है बोलिए। मान लीजिए ये हमारा सर्कुलर पाथ है, इसका जो बच्चों फोकस होता है सेंटर पे होता है, सेंटर पे फोकस होता है, फोकस सेंटर पे होता है। फोकस क्या होता है, वो ऑब्जेक्ट जिसके अबाउट कोई दूसरी बॉडी रिवॉल्व कर रही है। जैसे फोकस हमारा यहाँ पे अर्थ है, तो अर्थ देखिए इस सर्कुलर ट्रैक के सेंटर पे है। क्या ये बात समझ में आई कि नहीं? तो उस केस में सर्कुलर पाथ होगा। क्लियर? ऐसा होता है। मान लीजिए बात करें अगर इलिप्टिकल पाथ की, तो इस केस में जो आपका पाथ होता है बच्चों वो कुछ ऐसा होता है। कैसा होता है? कुछ ऐसा होता है, जैसा कि आप देख रहे हो अंडे के शेप में, इलिप्टिकल पाथ, सर्कुलर पाथ नहीं है। और फोकस सेंटर पे ना होकर के एक साइड होता है। ये हमारा मान लीजिए फोकस है या अर्थ समझ लीजिए, अर्थ समझ लीजिए सेंटर पे नहीं है, एक साइड है बच्चों, ठीक है। और इस फोकस के अबाउट या कह लो इलिप सॉरी इस अर्थ के अबाउट ये बॉडी इलिप्टिकल पाथ पे रिवॉल्व कर रही है, सर्कुलर पाथ पे रिवॉल्व नहीं कर रही। कब करेगी इलिप्टिकल पाथ पे? जब Orbital velocity से ज्यादा हो और Escape Velocity से कम हो उसकी Velocity. क्या ये बात समझ में आई कि नहीं? पक्का? अच्छा, क्लियर। अच्छा, अब आइए बात करते हैं, आपने क्या किया, Orbital velocity से ज्यादा Velocity दे दी बट Escape Velocity से कम दी है। चलिए और इंक्रीज करते हैं और Escape Velocity तक पहुंचते हैं। क्या Escape Velocity तक पहुंचते हैं? तो मान लीजिए आपने उस बॉडी को क्या Velocity दे दी है, अप्रॉक्सीमेटली लगभग Escape Velocity दे दी है। Escape Velocity कितनी होती है? 11.2 किलोमीटर पर सेकंड। अगर आपने इस बॉडी को Escape Velocity दे दी तो क्या होगा? आइए समझते हैं इसकी डेफिनेशन से वो Escape Velocity क्या कहती है। The minimum velocity a body should be projected from the surface of planet so that it can escape the gravitational field of the planet. अच्छा भाई देखिए, डेफिनेशन में कह तो रहा है कि हमें बॉडी को प्रोजेक्ट करना है सरफेस से, तो हमने आपको एक बात तो बता ही दी कि जो बॉडी है बहुत ही स्मॉल हाइट पे है, very closer to earth surface, मान लीजिए अर्थ के सरफेस पे ही है, और यहां पे हमने इसको वो मिनिमम Velocity अगर दे दी, वो मिनिमम Velocity, ताकि ये बॉडी इस अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड को Escape करके बाहर चली जाए। क्या कर जाए? Escape करके बाहर चली जाए। तो उस केस में हम क्या कहेंगे? आइए ध्यान से देखिए। अगर हमने इस बॉडी को 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड इतनी Velocity दे दी तो ये बॉडी क्या होगी? बोलिए, इस अर्थ के या कह लो प्लेनेट के ग्रेविटेशनल फील्ड को Escape करके बाहर चली जाएगी, इंफिनिटी पे चली जाएगी। क्योंकि आपको पता है कि भाई पहले दो केस में सर्कुलर पाथ और इलिप्टिकल पाथ क्यों मिला था? क्योंकि अर्थ अपने तरफ क्या जनरेट करता है? ग्रेविटेशनल फील्ड जनरेट करता है। बोलिए, आउटवर्ड से toward the planet gravitational field generate करता है ये अर्थ, जिसके वजह से जब आप किसी बॉडी को नीचे से ऊपर फेंकते हो तो वो बॉडी ऊपर से वापस नीचे अर्थ के सरफेस पे गिर जाती है। क्लियर? अच्छा, दो केस में तो आपने देखा सर्कुलर और इलिप्टिकल केस में बहुत ज्यादा Velocity है, तो उस केस में अर्थ के सरफेस पे नहीं आ रही मगर रिवॉल्व कर रही हैं अपने अपने रिस्पेक्टिव पाथ पे। क्लियर हुई बात की नहीं? और आपने भैया Escape Velocity दे दी है बॉडी को, तो उस केस में ये बॉडी अब बहुत ज्यादा Velocity दे दी है, वापस इस अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से अट्रैक्ट होके इसके टुवर्ड्स नहीं आएगी, सरफेस पे नहीं आएगी, ना ही इसके अबाउट रिवॉल्व करेगी। क्लियर? तो क्या करेगी?
ये बॉडी इस अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड को चीरते हुए एस्केप कर जाएगी और इंफिनिटी पे चली जाएगी। बहुत ज्यादा Velocity है, समझ गए? तो भैया Escape Velocity क्या है? The minimum velocity a body should be projected. वो मिनिमम Velocity अगर आपने उस बॉडी को प्रोजेक्ट कर दिया है तब क्या होगा? From the surface of the planet so that it can escape the gravitational field of the planet. समझ गए? अगर आपने वो Velocity दे दी है और उस Velocity से अगर ये जो बॉडी है आपकी इस अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड को एस्केप कर जाए परमानेंटली और इंफिनिटी पे चली जाए, तो उस मिनिमम Velocity को क्या बोलते हैं प्यारे बच्चों? Escape Velocity बोलते हैं। क्या ये बात समझ में आई कि नहीं? अच्छा, तो भैया अगर हमने Velocity Escape Velocity के बराबर दे दी है तो कैसा कर्व मिल रहा है? जैसा कि आप देख रहे होगे, इसको बोलते हैं पैराबोला। क्या बोलते हैं? पैराबोला बोलते हैं या पैराबोलिक पाथ बोल सकते हैं। क्या कैसा पाथ मिलेगा? पैराबोलिक, पैराबोलिक पाथ मिलेगा। क्लियर? और एक बात नोट करिएगा कि भैया अगर इतनी Velocity दे दी है आपने तो बॉडी आपकी एस्केप कर जाएगी। ठीक, अच्छा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मान लीजिए आपका मन और नहीं माना, आप सनकी आदमी, आप Velocity को और इंक्रीज कर दिए, Escape Velocity से भी ज्यादा दे दिए। बोलिए अगर मैं कहूं आपने बॉडी की Velocity बोलिए और इंक्रीज करते करते Escape Velocity से भी ज्यादा दे दी, बहुत ज्यादा Velocity, यानी कि 11.2 से भी ज्यादा, 15 किलोमीटर पर सेकेंड, 16 किलोमीटर पर सेकेंड, तो उस केस में बॉडी एस्केप तो कर ही जाएगी, मगर उसका पाथ क्या होगा? पाथ जो मिलेगा बच्चों वो मिलेगा हाइपरबोला। बोलो हाइपरबोलिक पाथ। क्या मिलेगा? हाइपरबोलिक पाथ या हाइपरबोला कह सकते हो। क्लियर? कैसा होगा उस केस में? देखिए आपने Velocity दी तो ये और सीधी चीरते हुए अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड को एस्केप तो कर ही जाएगी, मगर इसका पाथ क्या होगा? पैराबोला मत कहना आप, हाइपरबोला। क्या मिलेगा? हाइपरबोला। शॉर्ट में लिख दिया, समझ जाना, हाइपरबोला। क्लियर हुई बात की नहीं? तो आपने देखा जब आप किसी बॉडी को प्रोजेक्ट करते हो अर्थ के सरफेस से या अर्थ के बहुत ही स्मॉल हाइट पे प्रोजेक्ट करते हो, तो उस केस में उस बॉडी की Velocity के हिसाब से, स्पीड या कह लो मैग्नीट्यूड के हिसाब से आपको उसका पाथ डिसाइड करना आना चाहिए। क्या ये बात समझ में आई कि नहीं? क्लियर हुई बात कि नहीं? अब आइए पढ़ते हैं जो आपने फॉर्मूला पढ़ा है इस Escape Velocity का, under root two G R, और इसकी वैल्यू कैसे 11.2 किलोमीटर पर सेकंड आई है, इसका प्रूफ देना है, डेरिवेशन देनी है। कॉपी हो गया, मिटा दें पक्का? चलिए मिटा दे रहे हैं।
आइए बच्चों अब देखते हैं, मान लीजिए हमारे पास ये प्लेनेट है, जनरली अर्थ होता है, ठीक, और इस प्लेनेट का रेडियस मान लेते हैं कैपिटल आर है, ठीक, और इस अर्थ के सरफेस पे मान लेते हैं इस अर्थ के सरफेस पे क्या रखा है, एक कोई बॉडी रखी है या कह लो कोई स्मॉल एम मास रखा है, और हमें इस मास को इस अर्थ के सरफेस से Escape कराना है। क्या कराना है? Escape कराना है। तो हमें इसको वो मिनिमम Velocity देनी पड़ेगी ताकि ये जो हमारा अर्थ का ग्रेविटेशनल फील्ड होगा इसको Escape करके इंफिनिटी पे चली जाए। तो उसके लिए क्या मिनिमम Velocity देनी पड़ेगी? वही Escape Velocity देनी पड़ेगी, वीई। मान लेते हैं हमें इस मास को इस अर्थ के सरफेस से Escape कराना है, इसकी ग्रेविटेशनल फील्ड से दूर ले जाना है, इंफिनिटी पे ले जाना है, तो इसको हमें Escape Velocity देनी पड़ेगी। अच्छा भाई ये बताओ, Escape Velocity देने के बाद ये बॉडी कहाँ चली जाएगी? इंफिनिटी पे चली जाएगी, और इंफिनिटी पे जब जाएगी तो इसकी Velocity वहां पे जीरो हो जाएगी। अरे भाई अर्थ के सरफेस पे आपने कुछ Velocity दी है, भाई धीरे धीरे जाती जाएगी जाती जाएगी, इसकी Velocity कुछ कम होते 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 इंफिनिटी पे जीरो हो जाएगी। ठीक है, ये बात तो आपको समझ गए होंगे। अच्छा अब हमें यहाँ जो फॉर्मूला हमने पढ़ा था under root two G R, ये फॉर्मूला कैसे आया उसके लिए आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी लगा दीजिए, जो कहता है, बोलिए बच्चों, initial potential energy plus initial kinetic energy is equals to final potential energy plus final kinetic energy. अगर बात करें काइनेटिक एनर्जी कैसे निकालते हैं तो उसका फॉर्मूला होता है हाफ एम वी स्क्वायर, और बात करें पोटेंशियल एनर्जी यानी कि यू की कैसे निकालते हैं, ये होता है minus G M M upon distance. भाई ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी कैसे निकालते थे? देखिए अगर मैं कहूं इस अर्थ का मास कैपिटल एम है और इसके सरफेस पे जो बॉडी रखी है इसका मास स्मॉल एम है, तो भैया इन दोनों के बीच में ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी कैसे निकालेंगे? फॉर्मूला होता था, बोलिए, minus G M one M two upon R. भाई यहां पे मैंने, सुनो देखो ध्यान से, फॉर्मूला क्या होता था, minus G M one M two upon R. दोनों मास का प्रोडक्ट करते थे और उनके बीच में जो डिस्टेंस होता था स्मॉल are वो होता था। क्लियर हुई बात की नहीं? अच्छा, ऐसे निकालते थे। और काइनेटिक एनर्जी तो आपको पता ही होगी क्या होती है, kinetic energy equals to half M V square. चलिए आइए बात करते हैं इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी की। इनिशियली ये जो स्मॉल एम मास है जिसको Escape कराना है, इनिशियली ये इसके सरफेस पे रखा है, दो मास हैं, एक स्मॉल एम और एक कैपिटल एम, इन दोनों के बीच में डिस्टेंस कितना है, कैपिटल आर जो रेडियस है। अच्छा, तो इनिशियली ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी, minus G M one M two, दोनों मास का प्रोडक्ट कर दिए और उन दोनों के बीच में जो डिस्टेंस होता था स्मॉल आर की वैल्यू कितनी होगी इस बार, कैपिटल आर होगी। देखिए फॉर्मूले में स्मॉल आर की वैल्यू क्या रखेंगे, कैपिटल आर, क्योंकि अर्थ के सरफेस पे रखा है। तो यहाँ पे डिस्टेंस कितना था, कैपिटल आर, ठीक है, plus initial kinetic energy, mass है स्मॉल एम, इसकी वेलोसिटी है वी ई, तो इसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी, यहां से आप कहोगे हाफ एम वी ई का square is equals to final potential energy. Finally ये मास कहां उठ के चला जाएगा, इन्फिनिटी पे चला जाएगा। तो भाई अगर इन्फिनिटी पे चला जाएगा तो इन्फिनिटी बहुत दूर डिस्टेंस है, क्या वहां पे इस अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड लगेगी? नहीं लगेगी। तो भैया इन्फिनिटी पे या कह लो फाइनली उसकी पोटेंशियल एनर्जी जीरो हो जाएगी। तो हम कह सकते हैं फाइनली पोटेंशियल एनर्जी जीरो हो जाएगी, plus final kinetic energy. Finally जब ये इन्फिनिटी पर पहुंचेगा इसकी वेलोसिटी जीरो हो जाएगी और इन्फिनिटी पे इसकी काइनेटिक एनर्जी भी जीरो होगी क्योंकि वेलोसिटी जीरो है। फॉर्मूला होता है काइनेटिक एनर्जी का half M V square, V की वैल्यू यहाँ पे जीरो रखोगे तो काइनेटिक एनर्जी फाइनली जीरो आएगी। बात खत्म। क्लियर हुई बात की नहीं? अच्छा, फिर यहाँ पे आप कह सकते हो, बोलिए हाफ एम वी ई का square is equals to minus G M M upon capital R, इसको इधर भेज दो पॉजिटिव हो जाएगा, तो यहां से आप कहोगे G M M upon capital R. यहां पे देखिए स्मॉल एम स्मॉल एम मर जाएगा, क्या बचेगा जरा ध्यान से देखिए। आप कहोगे यहाँ पे वी ई का स्क्वायर कितना हो जाएगा, बोलिए G M upon capital R, और यहाँ पे जो टू है इसको इधर भेज दो मल्टीप्लाई में तो हो जाएगा टू, और यहाँ से स्क्वायर हटा लोगे तो क्या हो जाएगा बच्चों, इस साइड अंडर रूट लग जाएगा, अंडर रूट लग जाएगा। तो ये आ गया आपका Escape Velocity का formula two G M upon capital R. पहले इस फॉर्मूले को नोट करिए, बोलिए Escape Velocity के फॉर्मूले की डेरिवेशन कर ली है, कितनी आ रही है, under root two G M upon capital R. ये फॉर्मूला होता है Escape Velocity का। अब आपके मन में सवाल ये होगा कि भाई सर ने तो हमको जो फॉर्मूला बताया था Escape Velocity का वो था under root two G R, ये कहां से आ गया जी एम? चलो बताते हैं। देखिए बच्चों, अगर मैं पूछूं इस जी एम की वैल्यू क्या होगी, जी एम की वैल्यू कैसे निकालोगे, आइए ध्यान से देखिए। अगर मैं पूछूं जब ये मास अपने अर्थ के सरफेस पे होगा तो इस पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कितनी लग रही होगी, 9.8। कैसे निकालते हैं ये तो आपको पता ही होगी। बोलिए अर्थ पे, अर्थ के सरफेस पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कितनी होती है, G capital M upon बोलिए यहाँ पे डिस्टेंस कितना है इन दोनों के बीच में, आर, वो भी कैपिटल, उसका स्क्वायर, ठीक है। फिर यहाँ से आप जीएम की वैल्यू निकाल सकते हो, कितनी हो जाएगी बच्चों, बोलिए जीएम की वैल्यू कितनी हो जाएगी, GM is equals to small g R square. यहाँ से जीएम की वैल्यू जी आर स्क्वायर को पुट कर दो यहाँ पे, तो क्या हो जाएगा, जरा ध्यान से देखिए। आप यहाँ से कह सकते हो V E is equals to under root बोलिए टू जी एम, जी एम की वैल्यू कितनी रखोगे, small g capital R square upon में क्या है बच्चों, आर पहले से है, ये आर और यहाँ पे स्क्वायर में से एक आर कट जाएगा, क्या बचेगा, आप कह सकते हो यहाँ से Escape Velocity का जो फॉर्मूला निकल के आएगा वो आएगा वी ई इक्वल्स टू बोलिए under root two g R. क्या आया, under root two g R. I hope आप इस फॉर्मूले को याद कर लिए होंगे और इसका डेरिवेशन आपको समझ में आ गया होगा। मैंने कुछ नहीं किया है, बस कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी लगा दी है। बोलिए जो कहती है initial potential energy plus initial kinetic energy is equals to final potential energy plus final kinetic energy. Initially उसकी पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी जब अर्थ के सरफेस पे होगा, बोलो फॉर्मूला लगाएंगे minus G M one M two upon distance, तो भैया कितना आ जाएगा, minus G M M upon capital R. Initially kinetic energy कितनी होगी, इसकी Velocity थी वी ई, मास था स्मॉल एम, तो इसकी काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी half M V E square. बोलो फिर यहाँ से वी ई का फॉर्मूला हम बना सकते हैं जो आएगा under root two G M upon capital R. आप दोनों फॉर्मूले को याद करो, पहले तो दोनों फॉर्मूले पे बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, इस फॉर्मूले को भी याद करो। क्लियर हुई बात की नहीं, पक्का? बोलिए बच्चों, हो गया कॉपी? अब चलिए पढ़ते हैं what is the relation between orbital velocity and escape velocity. मिटा दें, बोलिए कॉपी हो गया। चलिए चलिए बच्चों अब हेडिंग लगा लीजिए, क्या Relation between, Relation नाम सुन के ही एकदम दिल धड़क जाता है आपका, हम भी रिलेशनशिप में आएंगे। अरे गधे वो Relation नहीं है, Relation between बोलिए orbital velocity VO and escape velocity VE, इन दोनों के बीच में क्या Relation होता है। चलिए सबसे पहले आप क्या करिए, इन दोनों के फॉर्मूले लिख दीजिए। दोनों का फॉर्मूला क्या होता है, अगर मैं बात करूं Orbital Velocity VO, इसका जो फॉर्मूला होता है अंडर रूट में जी आर होता है, यहाँ पे टू मत लिख दीजिएगा, वो Escape Velocity में होता है। क्या होता है Escape Velocity का फॉर्मूला, वो होता है अंडर रूट कितना होता है, टू जी आर होता है।
क्लियर? अच्छा, इसको डिवाइड कर दीजिए। अगर आप दो साइड दोनों को डिवाइड कर दो तो बस कुछ नहीं होगा। यहां से आप कहोगे क्या, आप कहोगे V O by V E is equals to क्या हो जाएगा, ध्यान से देखिए, यहां से देखिए अंडर रूट में जी आर जी आर कैंसिल हो जाएगा और क्या बचेगा, वन बाय अंडर रूट में टू बचेगा। अरे भाई अंडर रूट मत भूल जाना, अंडर रूट टू बचा है यहाँ। अच्छा, फिर यहाँ से आप एक Relation बता सकते हो, क्या क्या निकाल सकते हो, देखिए एक तो रही है, चाहे ऐसे याद रखना चाहो, V O by V E क्या होता है, equals to one by under root two, चाहे ऐसे याद रख लो चाहे ऐसे भी याद रख सकते हो। वी ई को इधर भेज दो, अंडर रूट टू को मल्टीप्लाई कर दो वी ओ से, तो क्या कहोगे, Escape Velocity वी ई कितना हो जाएगा, V O multiplied by under root two. Clear हुई बात की नहीं? अगर आपको डायरेक्टली Escape Velocity निकालना है और Orbital velocity पता है तो Orbital velocity को अंडर रूट टू से मल्टीप्लाई कर दोगे तो Escape Velocity बड़े आराम से मिल जाएगी। क्या ये बात समझ में आई कि नहीं? पक्का इस Relation को याद रखिए, वेरी इंपॉर्टेंट, नोट करिए इसको। बोलिए पक्का Escape Velocity क्या होती है, बोलिए वी ओ यानी कि Orbital velocity को मल्टीप्लाई करो अंडर रूट टू से तो हमारी Escape Velocity बड़े आराम से आ जाएगी। क्या ये बात समझ में आई कि नहीं? पक्का क्लियर? एक बात और बताना चाहूंगा, जब कोई बॉडी किसी Orbital velocity से इस प्लेनेट के अबाउट रिवॉल्व करती है तो सर्कुलर पाथ पे रिवॉल्व करती है पहली बात, और उसकी वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड कांस्टेंट होता है। मगर अगर वो बॉडी इलिप्टिकल पाथ के अबाउट रिवॉल्व कर रही है तो उस वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड कांस्टेंट नहीं होता है। क्लियर हुई बात कि नहीं? पक्का? अच्छा, एक बात और बताना चाहूंगा लास्ट में, क्या? हाँ भाई, Escape Velocity का जो कॉन्सेप्ट है, डेफिनेशन है, वो अर्थ के सरफेस से होता है। बोलिए, हमें इस मास को इस अर्थ के सरफेस से एस्केप कराना था। जरूरी नहीं है क्वेश्चन में हमेशा अर्थ के सरफेस से ही देगा, क्या पता आपसे कह दे कि भैया ये आपका मास किसी हाइट पे है और यहां से इसको एस्केप कराना है, यहां से इसको एस्केप कराना है, Escape Velocity देनी पड़ेगी, तो कैसे निकालोगे फॉर्मूले में? अरे भाई चिंता ना करो, उसके लिए मैं आपको आगे जुगाड़ बताऊंगा। मेन कॉन्सेप्ट क्या है, जहां से आपका Escape Velocity का फॉर्मूला आया है वो क्या था, कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी। वो फॉर्मूला, वो Relation, वो कॉन्सेप्ट हमेशा काम आएगा। फॉर्मूला भले फेल कर जाए, वो कभी नहीं फेल करेगा। क्लियर? चलिए साइड हो रहे हैं, पहले कॉपी कर लीजिए। तो आइए बच्चों चलिए सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर वन इस लेक्चर का। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, तो ध्यान से देखिए क्वेश्चन में हमसे क्या कह रहा है।
Calculate the escape velocity and orbital velocity from surface of planet of radius 2000 kilometer if the acceleration due to gravity at surface of earth is 2.5 meter per second square. Question में हमको रेडियस ऑफ प्लेनेट गिवन है and acceleration due to gravity उस प्लेनेट का गिवन है। तो हमें क्वेश्चन में क्या निकालना है, Orbital Velocity और Escape Velocity. तो चलिए सबसे पहले क्या निकालते हैं, Escape Velocity. उसका फॉर्मूला आपने पढ़ा था, V E equals to क्या होता था, अंडर रूट टू जी आर होता था। ये फॉर्मूला Escape Velocity निकालने के लिए। एक फॉर्मूला और होता था, V E equals to under root में बोलिए क्या होता था, two G M upon capital R. बच्चों हमें यहाँ पे मास ऑफ प्लैनेट नहीं पता है तो इस फॉर्मूले को नहीं लगा सकते फॉर कैलकुलेटिंग Escape Velocity. तो कौन सा लगाना पड़ेगा, अंडर रूट टू जी आर, क्योंकि यहाँ पे हमको acceleration due to gravity g की वैल्यू पता है और कैपिटल आर यानी कि रेडियस ऑफ प्लैनेट हमको क्वेश्चन में गिवन है। अच्छा, अब देखिए कैसे सॉल्व करेंगे यहाँ पे हम। V E equals to क्या हो जाएगा, under root two G R. अच्छा, यहाँ पे क्या रखना है जरा ध्यान से देखिए, two into g, acceleration due to gravity हमको क्वेश्चन में गिवन है, प्लैनेट की कितनी है at surface of earth, 2.5 metre per second square है, इनटू रेडियस ऑफ प्लैनेट हमको कितना गिवन है, 2000 किलोमीटर गिवन है। कितना गिवन है, 2000 किलोमीटर हमको क्वेश्चन में गिवन है, मगर उसे हमें किस में कन्वर्ट करना पड़ेगा बच्चों, मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो 1000 से मल्टीप्लाई कर देंगे, क्योंकि यहाँ पे जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी आपने रखी है मीटर पर सेकंड स्क्वायर में है, तो हमें रेडियस ऑफ अर्थ मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। क्लियर हुई बात कि नहीं? अच्छा, अब इसको जरा सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ से पॉइंट हटाएंगे, नीचे एक जीरो आएगा और एक जीरो यहाँ से कट जाएगा। अब इसको सॉल्व करिए क्या हो जाएगा, यह आ जाएगा अंडर रूट में, बोलिए बच्चों, टू इंटू ट्वेंटी फाइव फिफ्टी हो जाएगा, फिफ्टी इंटू टू हंड्रेड हो जाएगा। अच्छा, हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है, लिख दिया। अब कितने जीरो बचे हैं देखिए, एक दो तीन चार पाँच, पाँच जीरो और लगा दीजिए, ठीक बच्चों। अब यहाँ पे क्या होगा, जीरो के पेयर बना लीजिए, उतने टेन बाहर आ जाएंगे। तो एक पेयर ये बन रहा है, यहाँ से एक टेन आएगा, यहाँ से एक टेन आएगा, यहाँ से एक टेन आएगा, तीन टेन बाहर आ जाएंगे, मल्टीप्लाई में कितना हो जाएगा, थाउजेंड हो जाएगा। अंडर रूट के अंदर बच्चों कितना बचेगा बोलिए, एक टेन बचेगा, ठीक है, इसको लिखे रहने दीजिए। ये आ गया आपका, बोलिए Escape Velocity की वैल्यू कितनी आ रही है बोलिए, थाउजेंड अंडर रूट टेन बच्चों। ये जो आ रहा होगा मीटर पर सेकंड में आ रहा होगा, किस में आ रहा होगा, मीटर पर सेकंड में आ रहा होगा। अपना जो आंसर है वो किसमें बच्चों, किलोमीटर पर सेकंड। तो इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा किलोमीटर पर सेकंड में। आप कैसे करोगे इसको, आप यहाँ क्या कह सकते हो, जरा ध्यान से देखिए, अंडर रूट टेन की वैल्यू को क्या लिख सकते हो, इसकी जो वैल्यू होती है वो होती है थ्री पॉइंट वन सिक्स होती है, यहाँ जो थाउजेंड है, बोलिए इसकी जगह हम क्या लिख सकते हैं, किलोमीटर लिख सकते हैं। तो ये बन जाएगा किलोमीटर पर सेकंड बच्चों। अरे थाउजेंड की जगह किलोमीटर कर दिए, मीटर में था ना, तो थाउजेंड मीटर कितना हो जाएगा, किलोमीटर पर सेकेंड। तो यहाँ से आप देख सकते हो आपकी Escape Velocity कितनी आ गई बच्चों, बोलिए 3.16 किलोमीटर पर सेकेंड। अच्छा <clears throat> Escape Velocity का वैल्यू आ गया है। अब आइए बात करते हैं Orbital Velocity. Orbital Velocity कैसे निकालते हैं, V O equals to under root में क्या लगा सकते हो, जी आर लगा सकते हो। मगर फिर से इतनी लंबी कैलकुलेशन करोगे, जी की वैल्यू रखोगे, आर की वैल्यू रखोगे, क्यों करना। इससे अच्छा मैंने आपको जो Relation पढ़ाया था Orbital Velocity और Escape Velocity के बीच में, क्या था बोलिए, Escape Velocity क्या होता है, Orbital velocity multiplied by under root two, यही तो होता है। बोलिए आपको यहाँ पे Orbital Velocity निकालनी है क्योंकि आपको Escape Velocity पता है, तो वी ओ बड़ा आराम से निकाल लोगे। वी ओ क्या हो जाएगा जल्दी बताओ, V E by under root two बच्चों रख दीजिए। यहाँ पे Escape Velocity रख दीजिए, कितनी है three point one six, three point one six upon under root two की वैल्यू कितनी होती है, इसकी वैल्यू होती है वन पॉइंट फोर वन। अब इसको जब आप सॉल्व करोगे तो आपकी जो वैल्यू आएगी मैं बता देता हूँ, वो आएगी बच्चों टू पॉइंट टू फोर लगभग कुछ। तो यहाँ से आप कह सकते हो आपकी Orbital Velocity कितनी आ गई, जरा ध्यान से देखिए, Orbital Velocity कितनी आ गई है two point two four kilometre per second बच्चों। कौन सा ऑप्शन सही रहेगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट दिख रहा है। देखिए Escape Velocity कितनी है थ्री पॉइंट वन सिक्स और Orbital Velocity कितनी आ रही है टू पॉइंट टू फोर लगभग वही है किलोमीटर पर सेकंड। तो ये था क्वेश्चन नंबर फर्स्ट बच्चों। साइड हो रहा है, पहले कॉपी करिए फिर करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो आइए बच्चों सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर टू इस लेक्चर का। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन जेई और नीट जैसे एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो ध्यान से देखिए क्वेश्चन में हमसे क्या कह रहा है। A satellite is moving in a circular orbit around the earth with a speed equal to half the magnitude of escape velocity from the earth. Find the height above the surface of earth. Question में हमसे क्या कह रहा है, आइए एक्सप्लेन करते हैं आपको। हमसे कह रहा है कि हमारे पास कोई एक सैटेलाइट है, मान लेते हैं उस सैटेलाइट का मास स्मॉल एम है और ये स्मॉल एच हाइट पे प्लेस्ड है from the surface of earth. और ये सैटेलाइट क्या कर रही है, सर्कुलर मोशन कर रही है अराउंड द अर्थ बेटा। तो मान लेते हैं ये इसका सर्कुलर पाथ होगा, ठीक है।
क्या होगा? सर्कुलर पाथ होगा, ठीक है। ये बॉडी क्या कर रही है? सर्कुलर पाथ पे या कह लो सर्कुलर ऑर्बिट पे मूव कर रही है अराउंड द अर्थ बेटा। तो उसके पास कुछ ना कुछ Velocity होगी, तो मान लेते हैं इसकी जो Velocity है v है। क्या मान लेते हैं? इसकी Velocity v मानोगे। मैंने आपसे कहा था जब कोई बॉडी या सैटेलाइट किसी प्लेनेट के अराउंड सर्कुलर पाथ पे मूव करती है, कौन से पाथ पे? सर्कुलर पाथ पे मूव करती है, तो उस बॉडी के पास क्या होता है? Orbital velocity. क्या होता है? Orbital velocity. तो हम कह सकते हैं इस मास के पास क्या है? वीओ, यानी कि Orbital velocity. क्या ये बात समझ में आई कि नहीं? पक्का? अच्छा, फिर हमसे क्या कह रहा है क्वेश्चन में? क्या? A satellite is moving in a circular orbit around the earth with a speed, जो इसकी स्पीड है, Orbital velocity की जो मैग्नीट्यूड है, क्या कह रहा है? Is equal to half the magnitude of escape velocity from the earth. इसका मतलब समझिए, हमसे क्वेश्चन में कह रहा है उस बॉडी के पास जो Velocity है, कौन सी Velocity? Orbital velocity, वो किसके इक्वल है? Half the magnitude of escape velocity. क्या ये बात समझ में आई कि नहीं? अच्छा, Escape Velocity आपको पता होगा अर्थ के सरफेस से होती है। भाई हमारे पास कोई बॉडी होगी, हमने उसको एस्केप करना है तो उसको Escape Velocity देनी पड़ेगी ताकि ये इस अर्थ के सरफेस से उसकी ग्रेविटेशनल फील्ड से दूर चली जाए, इंफिनिटी पे चली जाए। क्या ये बात समझ में आई कि नहीं? और क्वेश्चन में हमको यहाँ पे Orbital velocity और Escape Velocity के बीच में Relation गिवन है कि जो Orbital velocity है half the magnitude of escape velocity है। क्लियर? यहां से आप बड़े आराम से इस सैटेलाइट की हाइट निकाल सकते हैं। स्मॉल एच की वैल्यू क्वेश्चन में निकालने को कह रहा है। क्या निकालने को कह रहा है? नोट करिएगा बच्चों, हमसे क्वेश्चन में स्मॉल एच की वैल्यू निकालने को कह रहा है। कैसे निकालोगे? अगर हम बात करें Escape Velocity के फॉर्मूले की, तो भाई आपने फॉर्मूला क्या पढ़ा था Escape Velocity का? वो होता है अंडर रूट में एक होता है टू जी आर, ये फॉर्मूला होता है in term of gravitation constant और मास ऑफ अर्थ। क्या पढ़ा था आपने? वो पढ़ा था, बोलिए, under root two G M upon capital R. समझ गए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आपने एक और फॉर्मूला पढ़ा था Orbital velocity के लिए, वो क्या होता था? वो होता था सिर्फ अंडर रूट जी आर. ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। नोट करिएगा, जैसे आपने Escape Velocity का ये वाला फॉर्मूला पढ़ा है under root two G M upon capital R, previous lecture में मैंने आपको Orbital velocity के लिए भी इस टाइप का फॉर्मूला डेराइव कराया था। क्या था याद करिएगा बच्चों, क्या होता था बोलिए, क्या होता था?
अंडर रूट में G M upon small R. आप कहोगे स्मॉल आर क्या है? स्मॉल आर क्या है बच्चों? ऑर्बिटल वाले फॉर्मूले में नोट करेगा, यहाँ पे कैपिटल आर रेडियस नहीं है, small R is the distance from the centre of the earth to the satellite, यानी कि ये डिस्टेंस टोटल जो आपको दिख रहा है स्मॉल आर है। और इस स्मॉल आर की वैल्यू क्या होगी? अरे radius of earth capital R plus height, total distance. तो आप कह सकते हो यहाँ पे स्मॉल आर की वैल्यू क्या है? Capital R plus H. Clear? और ये सैटेलाइट जब अर्थ के बहुत क्लोज होती थी उस केस में हाइट की वैल्यू जीरो होती थी, तो small R is equals to capital R. तो यहाँ पे कई बार आपको कैपिटल आर भी दिखता था। ये सब बातें मैंने प्रीवियस लेक्चर में भी की थी, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब कुछ नहीं करना, आप क्या करो, जो ये अंडर रूट वाला फॉर्मूला है इसको लगाओ, under root two G M upon capital R और under root G M upon capital R. यहाँ पे वैल्यू पुट कर दो वी ओ और वी ई की, तो क्या हो जाएगा जरा ध्यान से देखिए। वी ओ क्या है बच्चों, बोलिए वी ओ क्या है? Under root G M upon small R. मगर यहां पे आपको पता है स्मॉल आर क्या है? Distance from the earth centre to the satellite कितना है? स्मॉल, बोलिए कैपिटल आर प्लस एच कितना है? स्मॉल आर की वैल्यू वहां पुट कर दीजिए, कितनी रखेंगे यहां पे रख दीजिए capital R plus H is equals to half the magnitude of escape velocity. Escape velocity कितनी है? Under root two G M upon capital R. अब यहां देखिए ध्यान से, अंडर रूट में जी एम जी एम मर जाएगा, ठीक। फिर आप क्या करेंगे, बोथ साइड स्क्वायर कर दीजिए, बोथ साइड स्क्वायर कर दीजिए और रेसिप्रोकल भी कर दीजिए। तो इस साइड स्क्वायर करोगे तो क्या होगा बेटा, अंडर रूट चला जाएगा, तो one by R plus H आएगा, रेसिप्रोकल कर दो तो हो जाएगा आर प्लस एच हो जाएगा, इज इक्वल्स टू, इधर भी स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा, वन बाय टू का स्क्वायर कितना होगा बोलिए, वन बाय फोर होगा, उसका रेसिप्रोकल करोगे फोर हो जाएगा, इधर अंडर रूट के अंदर स्क्वायर करोगे तो क्या बचेगा, टू अपॉन आर बचेगा। क्या बचेगा, टू अपॉन आर बचेगा, तो आर बाई टू हो जाएगा। क्लियर हुई बात कि नहीं? रेसिप्रोकल भी करना है। अच्छा, फिर यहां से आपकी एच की वैल्यू निकल जाएगी, कैसे, ये वन आ जाएगा, ये टू आ जाएगा, यहाँ पे हो गया टू आर, इधर वन आर. एच निकालने के लिए क्या करोगे बोलिए, two R minus one R कितना हो जाएगा, एच की वैल्यू आ जाएगी कैपिटल आर। जैसा कि आप देख पा रहे हो, इस सैटेलाइट की जो हाइट होनी चाहिए ताकि वो सर्कुलर पाथ पे मूव कर सके, कितनी होनी चाहिए, radius of earth capital R के बराबर होनी चाहिए। कौन सा ऑप्शन होगा, ऑप्शन नंबर वन। जरूरी नहीं है कि आपसे क्वेश्चन में इन टर्म ऑफ आर ही पूछे, क्या पता यहां पे आपको आर की वैल्यू गिवन होती, क्या पता यहां पे लिखा होता सिक्सटी फोर हंड्रेड किलोमीटर, तो रेडियस ऑफ अर्थ पता होना चाहिए। क्लियर? कॉपी हो गया, साइड हो रहे हैं, पहले कॉपी करिए।
तो आइए बच्चों सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री इस लेक्चर का। बहुत ही ताबड़तोड़ क्वेश्चन है। इस टाइप के क्वेश्चन NEET वाले बच्चों के लिए तो इंपॉर्टेंट होते ही हैं, साथ ही साथ JEE एडवांस के लेवल पे भी ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। तो ध्यान से देखिए क्वेश्चन में हमसे क्या कह रहा है। हमको एक प्लेनेट गिवन है जो अर्थ है, उसका मास कैपिटल एम है, रेडियस कैपिटल आर है, और हमसे क्वेश्चन में कह रहा है अर्थ के सरफेस से एच हाइट पे हमको एक बॉडी गिवन है जिसका मास स्मॉल एम है। हमें यह बताना है इस मास को कितनी Escape Velocity दें, वी ई डैश निकालना है, ताकि जो ये मास है एच हाइट से इस अर्थ के ग्रेविटेशन फील्ड को Escape करके इंफिनिटी पे चला जाए। नोट करिएगा, हमें यहां पे इस बॉडी की Escape Velocity बतानी है, अर्थ के सरफेस से नहीं, अर्थ के सरफेस से एच हाइट से हमें कितनी मिनिमम वेलोसिटी या कह लो Escape Velocity देनी होगी ताकि ये जो मास है, बॉडी है स्मॉल एम मास की, इस अर्थ के ग्रेविटेशन फील्ड को छोड़ करके बाहर चली जाए, इंफिनिटी पे चली जाए। क्लियर? अब कई बच्चों के मन में तो ये होगा कि भाई ऑप्शन लिखे हैं, ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा, क्योंकि उन्होंने पढ़ा था अर्थ के सरफेस पे अगर हम किसी बॉडी को Escape कराना चाहें उसके लिए वेलोसिटी कितनी होती है बच्चों, आपने पढ़ी थी Escape Velocity कितनी होती है, वो होती है बोलिए under root two G R, और इसकी वैल्यू आपने देखी थी कितनी थी, 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। आप कहोगे ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही है। ये तब सही होता जब हम इस बॉडी को Escape कर रहे होते अर्थ के सरफेस से बच्चों, मगर अर्थ के सरफेस से नहीं कर रहे हैं, बोलिए एच हाइट से कर रहे हैं। क्लियर हुई बात की नहीं? तो ये आंसर नहीं होगा। क्लियर हुई बात की नहीं? पक्का? अच्छा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आइए जरा ध्यान से देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। अब इसके लिए कोई फॉर्मूला नहीं है, आप ये मत सोचना कि भाई under root two G R रख दें, ऐसा कुछ काम नहीं चलेगा। आपको यहाँ पे कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी लगानी पड़ेगी, जो क्या कहती थी बच्चों, बोलिए initial potential energy plus initial kinetic energy is equals to बोलिए final potential energy plus final kinetic energy. Clear हुई बात की नहीं? अच्छा, इनिशियली ये मास कहां पे है? एच हाइट पे प्लेस है। अगर मैं पूछूं इस मास और अर्थ के बीच में कितनी gravitation potential एनर्जी होगी, यू आई इनिशियली कितनी होगी? अभी ये इनिशियली एच हाइट पे है, तो भैया ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी कैसे निकालते हैं, आपने पढ़ी होगी ना, U is equals to minus बोलिए G M one M two upon distance between the masses, यही होता है, होता है कि नहीं होता है? क्लियर हो गई बात। अच्छा, तो यहां पे देखिए एक मास कैपिटल एम है, दूसरा मास स्मॉल एम है, तो पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी, माइनस बोलिए दोनों प्रोडक्ट, दोनों मास का प्रोडक्ट कर दो, तो capital M small M upon small R क्या होता था, distance between the masses centre से, कितना हो जाएगा, आर प्लस एच हो जाएगा। कितना हो जाएगा, कैपिटल आर प्लस एच हो जाएगा। क्लियर हुई बात की नहीं? अच्छा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। प्लस इनिशियल काइनेटिक एनर्जी, भाई इस मास के पास इनिशियल काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी अगर इसकी Velocity वी ई डैश है, वी ई डैश, तो भाई काइनेटिक, काइनेटिक एनर्जी कैसे निकालते हैं, half M V square, mass M है स्मॉल और Velocity कितनी है, वी ई डैश है बच्चों, उसके ऊपर स्क्वायर लगा है, is equals to final potential energy. अरे खुद सोचो, जब आप इस मास को कहाँ भेजोगे, इन्फिनिटी पे भेजोगे, तो फाइनल पोटेंशियल एनर्जी जीरो हो जाएगी। कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, प्लस फाइनल काइनेटिक एनर्जी। अरे भाई इन्फिनिटी पे भेजोगे तो Velocity भी जीरो हो जाएगी फाइनल, तो फाइनल काइनेटिक एनर्जी भी जीरो हो जाएगी। तो यहां से आप कह सकते हो क्या, बोलिए, half M V E dash का स्क्वायर इज इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, इसको आप क्या करो इधर से उधर भेज दो, तो जगह minus G M M upon R plus H, ठीक है, ये हो जाएगा। अब देखिए बच्चों, एच की वैल्यू हमको गिवन है, जो ये हाइट है वो किसके बराबर है, कैपिटल आर, और कैपिटल आर क्या है, रेडियस ऑफ अर्थ, समझ रहे हो? तो यानी कि कितनी हाइट पे प्लेस है, रेडियस ऑफ अर्थ की डिस्टेंस पे प्लेस है। तो यहाँ पे देखो इसकी वैल्यू कितनी रख दो, एच की वैल्यू आपको यहाँ पे कैपिटल आर कर देनी है, बस बात खत्म। क्लियर हुई बात की नहीं? पक्का? फिर आप इसको जरा सॉल्व करने की कोशिश करो, क्या हो जाएगा भाई, स्मॉल एम स्मॉल एम मर जाएगा, ठीक। फिर क्या होगा जरा ध्यान से देखिए, बोलिए, आप कहोगे यहाँ पे हो जाएगा, इसको जरा ऐड करते हैं, कितना हो जाएगा, हाफ वी ई डैश का square is equals to minus G M upon two capital R, two से टू यहाँ मर जाएगा बच्चों, ठीक है। फिर वी ई डैश कितना आ जाएगा, जरा ध्यान से देखिए, वी ई डैश कितना आ जाएगा, बोलिए, यहाँ पे है minus G M upon capital R, बोलिए बच्चों, ये जब इसको आप नेगेटिव से इधर भेजोगे तो इधर पॉजिटिव हो जाएगा, तो प्लस साइन हो जाएगा, तो माइनस साइन हटा लो, ठीक। यहाँ पे वी ई डैश पे स्क्वायर भी लगा था तो अंडर रूट भी आ जाएगा, खत्म बात। तो आपसे देख सकते हो कि जब आप एच हाइट से फेंकोगे तो Escape Velocity कितनी होनी चाहिए, वी ई डैश की वैल्यू आ गई है G M upon capital R. अच्छा, अब फर्दर सॉल्यूशन कैसे करेंगे, देखिए यहां से काम नहीं चलेगा। हमें एक बात तो पता है, अगर ये मास अर्थ के सरफेस पे होता, बोलिए, अगर ये मास इस अर्थ के सरफेस पे होता तो उस समय Escape Velocity कितनी देनी पड़ती हमको, वो होती V E equals to under root में आपने पढ़ा था कितना होता है, under root two G M upon capital R. एक तो ये फॉर्मूला था Escape Velocity का अर्थ के सरफेस से, और दूसरा था जी एम के फॉर्म में, बोलिए अंडर रूट में two G M upon capital R. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आप क्या करो, इन दोनों को जरा डिवाइड कर दो, बोलिए जब आप इनको डिवाइड करोगे तो क्या हो जाएगा, आप यहां से कह सकते हो क्या, जीएम से जीएम मर जाएगा अंडर रूट में, कैपिटल आर कैपिटल आर मर गया। फिर आप यहां पे कहोगे बोलिए V E dash upon V E कितना आ जाएगा, बोलिए one by under root two आ जाएगा। कितना आ जाएगा, one by under root two आ जाएगा। और वी ई डैश निकालना है तो क्या करना पड़ेगा, V E dash is equals to V E को ऊपर भेज दिए, V E upon under root two. बच्चों क्लियर हुई बात की नहीं? <coughs> पक्का? अच्छा, अब अगर हमें पूछूं वी ई क्या है, वी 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 ई क्या है, escape velocity of the body from the earth surface. इसकी वैल्यू तो पता ही होती है वीई की, कितनी होती है बोलिए, 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। अरे भैया ये कैसे आई सोच रहे होगे, स्टार्टिंग में बताया था, या तो याद कर लो, नहीं आता तो भैया रख करके वैल्यूज को निकाल लो, इसकी वैल्यू क्या आएगी बताओ, अंडर रूट टू जी आर है, क्या हो जाएगा बोलिए, under root two into G, G रखोगे 9.8, अर्थ की ग्रेविटी रख दिए, रेडियस ऑफ अर्थ कितना होता है पहले मीटर में रखो, कितना हो जाएगा 6.4 इंटू टेन की पावर सिक्स हो जाएगा मीटर में। इसको जब सॉल्व करोगे जरा ध्यान से देखो, टू इंटू नाइन पॉइंट एट और सिक्स पॉइंट फोर बच्चों, इसकी जो वैल्यू निकल के आएगी वो हमारी आएगी, हम बता देते हैं आपको कितनी आएगी, 11.2 आ जाएगी, ठीक। और बचा क्या है अंडर रूट से, बोलिए, अरे two into nine point eight into six point four, इसके ऊपर जब अंडर रूट भी लगाओगे तो कितना आएगा, ये आएगा, और साथ में टेन के पावर सिक्स है, इस पर अंडर रूट लगेगा कितना आएगा, टेन की पावर थ्री आएगा। समझ के क्लियर पक्का? कितने किसमें आ रहा होगा, मीटर पर सेकंड में आ रहा होगा, आपको चाहिए किलोमीटर में, तो क्या करना पड़ेगा, 11.2 टेन की पावर थ्री किलोमीटर में हो गया और पर सेकंड, खत्म बात। यहां से आप देख सकते हो Escape Velocity अर्थ के सरफेस पे यही होती है, रट लो, क्लियर, ठीक है। अब कुछ नहीं करना, वीई की वैल्यू यहां रख दो, अंडर रूट टू से डिवाइड कर दो, तो कितना हो जाएगा बोलिए, 11.2 अपॉन अंडर रूट टू की वैल्यू कितनी होती है, 1.41। अब इसको जब सॉल्व करोगे वीई डैश आ जाएगा, बोलिए वीई डैश की वैल्यू कितनी आ जाएगी अप्रोक्सीमेटली, डेढ़ नीचे लगभग, कौन सा ऑप्शन होगा क्लोजेस्ट होगा, यही लग रहा है हमको, 7.9, ठीक है। कौन सा ऑप्शन होगा करके देख लेना, 7.9 आ जाएगा किलोमीटर पर सेकंड में, कैलकुलेट करके देख लेना। क्लियर हुई बात की नहीं? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। जब भी आपको अर्थ के सरफेस से नहीं फेंकना है, अर्थ के एच हाइट कुछ डिस्टेंस से कह रहा है Escape Velocity बताओ, तो उस केस में क्या लगाना पड़ेगा, ये कॉन्सेप्ट लगाना पड़ेगा, बोलिए conservation of mechanical energy. Copy करिए, साइड हो रहा हूं।
आइए बच्चों सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर 4 इस लेक्चर का। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है और बहुत ही इजी क्वेश्चन है। सोचिए इस टाइप के क्वेश्चन जेई एडवांस में भी पूछा गया है। कब? जेई एडवांस 2017 में आया हुआ एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। क्वेश्चन की लेंथ बहुत बड़ी थी तो मैंने उसको कॉपी नहीं किया है। सबसे पहले मैं क्या करूंगा, क्वेश्चन को रीड कर दूंगा। अगर आपको लिखना है कॉपी में लिख लीजिए, मैं बाद में ले लैंग्वेज में समझा के सॉल्व करवा दूंगा। क्वेश्चन में हमसे क्या कह रहा है, a rocket is launched normal to the surface of earth away from the sun along the line joining the sun and earth. The sun is 3 into 10 की power 5 times heavier than the earth and it is at a distance of 2.5 into 10 की power 4 times larger than the radius of earth. The escape velocity from the earth gravitational field हमको गिवन है 11.2 kilometre per second. The minimum initial velocity Vs, यानी कि हमको मिनिमम इनिशियल वेलोसिटी निकालनी है required for the rocket to be able to leave the sun earth system. अच्छा, आइए ध्यान से देखते हैं बच्चों क्या कह रहा है हमसे क्वेश्चन में। देखिए क्वेश्चन में हमको यहाँ पे सिस्टम में दो चीजें गिवन है इस बार, एक अर्थ है और एक सन है। भाई मान लेते हैं अर्थ का मास कैपिटल एम है, रेडियस कैपिटल आर है, और सन और अर्थ के सेंटर से बीच का डिस्टेंस हमको स्मॉल आर गिवन है। और जैसा कि आप देख पा रहे होंगे हमको क्वेश्चन में क्या गिवन है, एम एस यानी कि मास ऑफ सन कितना है, थ्री इंटू टेन की power five times the mass of earth. यहां देखिए मल्टीप्लाई में क्या लिखा है, एम लिखा है, उसका थ्री इंटू टेन की power five times the mass of earth है, ठीक है। और हमसे क्वेश्चन में क्या कह रहा है, इन दोनों अर्थ सन के बीच का जो सेंटर से डिस्टेंस है उसकी जो वैल्यू है, स्मॉल are की वैल्यू कितनी है, 2.5 इंटू टेन की power 4 times the radius of earth, यानी कि कैपिटल आर के उतने गुना है। अच्छा, ऑप्शन गिवन है, वीडियो को ईमानदारी से पॉज करके ट्राई जरूर करिएगा। क्वेश्चन में हमसे क्या कह रहा है, आइए देखते हैं बच्चों आगे। देखिए हमसे क्वेश्चन में कह रहा है कि हमारे पास एक कोई रॉकेट था जो इस अर्थ के सरफेस से हमें क्या करना है, रिलीज करना है, स्केप कराना है। और स्केप कहां से कराना है, सिर्फ अर्थ के सरफेस से नहीं, इस बार सिस्टम में दो हैं, अर्थ भी है सन भी है। तो अगर हमें इसको स्केप कराना है उसके लिए कितनी वेलोसिटी मिनिमम हमको देनी पड़ेगी, मान लेते हैं वीई। ये कैसे निकालेंगे बच्चों, आइए ध्यान से देखते हैं। इस बार ये मत लगा देना under root two G M upon capital R, कुछ काम नहीं आएगा। जब भी ऐसा अटपटा क्वेश्चन आए भैया एक ही तरीका है, जो कॉन्सेप्ट है जहां से ये फॉर्मूला आया था Escape Velocity का, क्या था, कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी का कॉन्सेप्ट लगा दीजिए। वो क्या कहता था, कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी कहती है initial potential energy plus initial kinetic energy is equals to final potential energy plus final kinetic energy. Clear? अच्छा, मान लेते हैं यहाँ पे जो हमारा भाई रॉकेट होगा इसका कुछ ना कुछ मास होगा, तो मान लेते हैं ये रॉकेट का मास कितना है, स्मॉल एम है। थोड़ा गंदा बन गया, रॉकेट को थोड़ा सही से बनाओ भैया।
मान लेते हैं ये हमारा यहाँ पे स्मॉल एम रॉकेट था, इसकी Escape Velocity बतानी है, ठीक। अच्छा, अब जरा ध्यान से देखिए, इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी देखिएगा बच्चों, यहाँ पे हमारे पास तीन मास हैं, एक तो ये रॉकेट का mass small M, capital M, और एक तो मास ऑफ सन, मान लेते हैं यहाँ पे लिखा है एम एस, ठीक है, इसका मास होगा। चलिए देखते हैं, यहाँ पे आप देखिए ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी कैसे निकालते हैं, आपने पढ़ा था, यू कैसे निकालते हैं, माइनस जी बोलिए M one M two upon distance between the masses, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। सबसे पहले यहाँ पे हमें देखिए दो सिस्टम मास कौन कौन होंगे, एक तो रॉकेट का मास और एक तो अर्थ का मास, इन दोनों का ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी भाई, फॉर्मूला होता है क्या बोलिए, minus G product of mass, यानी कि एक मास कैपिटल एम दूसरा स्मॉल एम, ठीक, अपॉन स्मॉल आर होता है फॉर्मूले में। भाई ये इन दोनों के बीच में स्मॉल आर की डिस्टेंस कितनी होगी बोलिए, ये रेडियस ऑफ अर्थ होगा कि नहीं होगा, अरे भाई ये कैपिटल आर होगा कि नहीं होगा, हाँ भाई होगा, ठीक। तो यहाँ पे स्मॉल आर की वैल्यू कैपिटल आर हो जाएगी, रख दो, ठीक है। अच्छा, ये हो गई पोटेंशियल एनर्जी रॉकेट और अर्थ के बीच में, सन और रॉकेट के बीच में नहीं रखोगे, रखना पड़ेगा भैया। तो यहाँ पे देखिए एक मास कैपिटल एम है, दूसरा मास एम एस है, ठीक है, और इन दोनों के बीच में डिस्टेंस कितना बच्चों, देखिए ये डिस्टेंस स्मॉल आर है और प्लस कैपिटल आर, तो आप क्या कहोगे यहाँ से पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी, minus G mass of sun M S और इंटू रॉकेट का मास स्मॉल एम अपॉन दोनों के बीच का डिस्टेंस। जरा ध्यान से देखिए, ये डिस्टेंस सेंटर से देखिए कितना है, स्मॉल आर है, और ये डिस्टेंस कितना है बोलिए बच्चों, ये भी तो ऐड करना पड़ेगा, कैपिटल आर, तो कितना हो जाएगा R small R plus capital R, तो यहाँ पे टोटल डिस्टेंस कितना हो जाएगा, small R plus capital R, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, <coughs> ठीक है, पोटेंशियल एनर्जी हो गई है, ठीक। अच्छा, अब जरा देखिए इनिशियल काइनेटिक एनर्जी, भाई कोई मूव तो कर नहीं रहा है, मास बोलिए बच्चों, अर्थ और मून, सॉरी अर्थ और सन तो मूव कर नहीं रहे हैं, रॉकेट ही मूव कर रहा है विद अ वेलोसिटी वी ई मान लिया हमने, तो भैया इसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी, plus half M V square लगा दो, मास है स्मॉल एम और वी ई का स्क्वायर बच्चों, इक्वल्स टू यू एफ। भाई फाइनल पोटेंशियल एनर्जी, अरे भैया इस रॉकेट को Escape कराना है, कहाँ कराना है, Escape कराना है, तो भैया फाइनली ये कहाँ पहुंचेगा, इन्फिनिटी पे पहुंचेगा, और इन्फिनिटी पे पोटेंशियल एनर्जी फाइनली जीरो होती है, और जब ये यहाँ इन्फिनिटी पे पहुंचेगा इसकी वेलोसिटी जीरो हो जाएगी, तो फाइनल वेलोसिटी जीरो, तो काइनेटिक एनर्जी भी फाइनल जीरो। क्या ये बात समझ में आई कि नहीं? पक्का? चलिए ये मिटा दें, समझाने के लिए बनाया था। अच्छा, अब आइए जरा ध्यान से देखिए, यहाँ पे आप क्या कहोगे, स्मॉल एम यहाँ है, स्मॉल एम यहाँ है, स्मॉल एम यहाँ है, कॉमन निकाल लो और मल्टीप्लाई में आएगा सबके, नीचे भेज दोगे जीरो के पास तो स्मॉल एम गायब हो जाएगा। क्लियर? चलिए तो क्या बचेगा, जरा ध्यान से देखिए, ये small M small M cancel हो जाएगा, बचा क्या, जरा ध्यान से देखिए, आप कहोगे यहाँ पे देखिए जरा क्या बचा, वी स्क्वायर अपॉन टू, क्या बचा, वी ई अपॉन वी ई का square upon two is equals to minus G M upon capital R, उधर भेज दोगे तो क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा, ठीक। इधर देखिए जी एम एस अपॉन, बोलिए जी एम एस, बोलिए G M S upon small R plus capital R, इधर भेजोगे पॉजिटिव हो जाएगा ये भी, तो G M S upon small R plus capital R. अब एक बात यहाँ पे आपको अजम्पशन करनी पड़ेगी, जरा एक चीज देखिए भाई, ये जो distance small sorry capital R है, रेडियस ऑफ अर्थ कितना होता है, चौंसठ सौ किलोमीटर। भैया जो स्मॉल आर की वैल्यू है, देखिए यहां क्या लिखा है, small R plus capital R, जो ये स्मॉल कैपिटल आर है इस स्मॉल आर के सामने बहुत छोटी वैल्यू है, बहुत छोटी वैल्यू। खुद सोचो यार, स्मॉल आर की वैल्यू क्या है भैया, रेडियस ऑफ अर्थ के कितना गुना, 2.5 इंटू टेन की पावर फोर, समझ रहे हो। तो हम यहाँ क्या कर सकते हैं, बोलिए बच्चों, यहाँ पे इसको हम इग्नोर कर सकते हैं। बोलिए इस स्मॉल आर की कैपिटल आर को हम क्या मान लें, जीरो मान लें। अरे क्योंकि उसके सामने ये रेडियस ऑफ अर्थ, जो स्मॉल आर की वैल्यू उसके सामने बहुत छोटा है रेडियस ऑफ अर्थ, उस भाई स्मॉल आर की वैल्यू देखो, कैपिटल आर के कितना गुना, two point six two point five into ten की पावर फोर, इतना गुना। तो भैया यहाँ पे हम क्या मान लें, कैपिटल आर को जीरो समझ लो, तो यहाँ पे क्या बचेगा, सिर्फ स्मॉल आर. क्या ये बात समझ में आई कि नहीं, पक्का क्लियर? चलिए समझ गए होगे। चलिए अब यहां क्या करना पड़ेगा, कुछ नहीं, यहां पे आप क्या करिए बच्चों, हम्म, यहां पे आप एक काम करिए भाई, क्यों ना यहां पे कुछ नहीं, वैल्यू रखिए जरा, आप कहोगे G M upon capital R ये है, प्लस क्या रखनी है, जी बोलिए into M S, M S क्या है, मास ऑफ सन कितना है, रख दीजिए जो भी है, थ्री इंटू टेन की power five times mass of earth यानी कि कैपिटल एम, यहां पे मल्टीप्लाई में, ठीक, ये हो गया। देखिए एम एस की वैल्यू रख दी upon capital small R, small R की वैल्यू कितनी है, ये है, रख दीजिए कितनी, टू पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर फोर आर, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलिए अब यहां पे आप क्या कह सकते हो, वीई का square upon two is equals to, अगर आप यहां देखिए ध्यान से, G M upon capital R, G M upon capital R, ये क्या निकाल सकते हैं, कॉमन निकाल सकते हैं, निकाल लीजिए। तो यहां हो जाएगा G M upon capital R, क्या बचेगा ब्रैकेट में, यहां हो जाएगा वन प्लस बोलिए थ्री इंटू टेन की पावर फाइव। यहाँ एक काम करिए आप, यहाँ से पॉइंट हटाएंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा थर्टी हो जाएगा, ठीक है। ये पॉइंट हटाए नीचे से ऊपर थर्टी हो गया, फिर इंटू टेन की पावर यहाँ पे क्या लिखा है बच्चों, फाइव लिखा है, थोड़ा सा अरेंज कर रहे हैं, टेन की पावर फाइव लिखा है, ठीक, टेन की पावर फाइव लिखा है। अगर मैं इस टेन की पावर फाइव में से सौ अलग कर लूँ तो कितना हो जाएगा, सौ इंटू टेन की पावर बोलिए कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, और कुछ नहीं बचा। अपॉन में जरा ध्यान से देखिए, पच्चीस था इंटू टेन की पावर फोर थी, <coughs> ठीक है। ये देखिए पच्चीस वन जा और ये जाएगा चार जा, फोर टाइम्स में, ठीक। इधर देखिए यहां से देखिए एक जीरो ये जाएगा और यहाँ टेन की पावर फोर है नीचे डिवाइड में, कितनी बचेगी पावर, अगर मैं कहूँ एक जीरो काट दूँ तो थ्री बचेगी पावर। देखिए टेन की पावर थ्री ऊपर है, टेन की पावर थ्री ओवरऑल कट जाएगी, खत्म बात, ठीक। क्या बचा ऊपर, जरा ध्यान से देखिए ऊपर क्या बचा बच्चों, आप कहोगे यहाँ पे G M upon capital R bracket में क्या हो जाएगा, वन प्लस देखिए थ्री इंटू फोर कितना हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा, बोलिए ट्वेल्व हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा। कुछ गड़बड़ी तो नहीं हो रही यार, देख लो, कुछ हो जाए बाद में बड़ी दिक्कत हो जाए, कोई दिक्कत नहीं, सही है लगभग। तो आप कह दोगे यहाँ से बोलिए वी ई का स्क्वायर अपॉन टू ये हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा बच्चों, बोलिए थर्टीन हो जाएगा। तो आप यहाँ से क्या कहोगे बोलिए, आप कह दोगे वी ई का स्क्वायर इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, बोलिए आप बोलोगे थर्टीन है तो आप कहोगे two into thirteen G M upon capital R. अरे कैसे हुआ ये थर्टीन हुआ, थर्टीन हो गया, thirteen G M upon capital R, ये टू मल्टीप्लाई डिवाइड में था उधर गया तो मल्टीप्लाई में हो गया। क्लियर हो रही बातें कि नहीं? फिर यहाँ से स्क्वायर भैया हटाओगे, अंडर रूट टोटल पे लगाओगे, ठीक। अब कुछ ऐसा बनाइए जैसे आपने Escape Velocity पढ़ी थी भाई, आपने नॉर्मली क्या पढ़ा था, कहाँ बताएं, यहां क्या कर सकते हो जरा ध्यान से देखो, वी ई इक्वल्स टू क्या हो जाएगा भाई, अंडर रूट थर्टीन है, इसको बाहर निकाल लो, अंडर रूट में रखो, आप इसको ऐसे लिख सकते हो under root thirteen multiplied by two G M upon capital R. क्या बोलिए, अंडर रूट में two G M upon capital R, ठीक, बोलिए ये हो जाएगा, बोलिए भाई बोलिए, पक्का ये हो जाएगा। अब जरा ध्यान से देखिए, ये मिटा दें जो हमको गिवन था। चलिए अब आगे कैलकुलेशन देखिए, आप यहां पे क्या कहोगे, वी ई इक्वल्स टू हो जाएगा अंडर रूट थर्टीन, बोलिए under root thirteen into under root two G M upon capital R, यही है, कितना हो जाएगा? Under root two G M upon capital R. जरा याद करिए आपने क्या पढ़ा था जब क्वेश्चन में मैंने क्वेश्चन मैंने रीड किया था, वहां पे आपको बोला था Escape Velocity गिवन थी। क्या आपको क्या गिवन था क्वेश्चन में? मैं कहाँ लिखूं भैया, जगह ही नहीं बच रही, ऊपर बची, चलो ये मिटा रहा हूं। चलिए आपको क्वेश्चन में क्या गिवन था, एक चीज बोलिए, क्वेश्चन में स्टार्टिंग में गिवन था Escape Velocity क्या थी हमको गिवन था, बोलिए हमको Escape Velocity. अब ये Escape Velocity कितनी गिवन थी? 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। भैया ये वैल्यू कब होगी? जब सिर्फ अर्थ होता। अर्थ की ग्रेविटेशन फील्ड को अगर मैंने क्वेश्चन में कहा था जब रॉकेट क्या करेगा, Escape करेगा, उस केस में ग्रेविटेशनल फील्ड को जब वो Escape करेगा तो उस समय Escape Velocity कितनी थी? 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। समझ रहे हो? अच्छा याद करिए ये वैल्यू किसके बराबर होती है? आपने पढ़ा था Escape Velocity का फॉर्मूला क्या है, under root two G M upon capital R, यही तो है। तो यहां पे आप जो देख रहे हो under root two G M upon capital R, इसकी वैल्यू कितनी है? यही तो है 11.2। तो क्यों ना जो Escape Velocity थी जब आप अर्थ के ग्रेविटेशन फील्ड से उसको Escape करोगे तो उसके लिए Velocity क्या होती थी? यही तो Escape Velocity है वो। क्लियर? इसकी वैल्यू कितनी होती थी, आपने पढ़ी थी कितनी, 11.2 into under root thirteen, under root thirteen की वैल्यू कितनी होती है? इसकी वैल्यू होती है 3.7 लगभग। तो इसको सॉल्व करो कितना आ जाएगा, इसको सॉल्व करोगे यहाँ पर आ जाएगा 42, बोलिए किलोमीटर पर सेकंड में। अरे भैया 42 किलोमीटर पर सेकंड में लगभग अप्रोक्सीमेटली आ जाएगा, 41 आएगा लगभग, मगर यहाँ पे देखिए बी ऑप्शन मैच कर रहा है, क्लोजेस्ट है 42 किलोमीटर पर सेकंड। आई होप आपने इस तगड़े से क्वेश्चन को अच्छे से समझ गए होंगे। बहुत ही तगड़ा क्वेश्चन था मगर इजी भी था। क्लियर? साइड हो रहे हैं, पहले कॉपी करिए। तो आइए बच्चों सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर 5 इस लेक्चर का। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। अगर आप प्रीवियस क्वेश्चन कर चुके हो जेई एडवांस में 2017 वाला question, previous question, question number 4 उसी के जैसा है, तो ये क्वेश्चन आप चुटकी बजाते सॉल्व कर पाओगे। तो चलिए ईमानदारी से वीडियो को पॉज करके कम से कम इस क्वेश्चन को ट्राई करो। क्या कह रहा है क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि हमारे पास कोई दो डिफरेंट मास हैं एम वन एम टू, दोनों मास के बीच से सेंटर से हमको डिस्टेंस गिवन है स्मॉल are. हमसे क्वेश्चन में क्या कह रहा है ध्यान से देखिए, what is the escape velocity, VE मतलब escape velocity of mass small m from the centre of other two mass. Question में हमसे कह रहा है कि भाई हमारे पास एक स्मॉल एम मास है, हमें इसको क्या करना है, Escape करना है, और वो भी कहां से Escape करना है, इन दोनों मास के सेंटर वाले पॉइंट से हमें इस स्मॉल एम मास को Escape करना है from the gravitational field of these other two masses m1 m2। I hope ये क्वेश्चन आप समझ गए होंगे।
क्लियर? अच्छा, अगर मैं पूछूं जो ये स्मॉल एम मास है इसका डिस्टेंस कितना है फ्रॉम द एम वन, तो आप कहोगे भाई ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा बताइए, आर बाई टू हो जाएगा। और ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा एम टू मास से, तो आप कहोगे ये भी आर बाई टू हो जाएगा, क्योंकि भाई आपको इस मास को कहां से Escape करना है, centre of the distance from the other two masses, उसके सेंटर से। तो भाई सेंटर से देखिए यहां तक डिस्टेंस कितना है टोटल, स्मॉल are है, तो हाफ डिस्टेंस कितना हो जाएगा आर बाई टू, ये भी आर बाई टू। क्लियर हुई बात की नहीं? अच्छा, अब आपको क्या करना है, इस मास की Escape Velocity बतानी है ताकि ये इंफिनिटी पे पहुंच जाए, इन दोनों मास के ग्रेविटेशनल फील्ड को Escape कर जाए। अच्छा, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, ग्रेविटेशनल, बोलिए क्या लगाना पड़ेगा, मैकेनिकल एनर्जी का कंजर्वेशन, जो क्या कहती है, initial potential energy plus initial kinetic energy is equals to final potential energy plus final kinetic energy. अच्छा, इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी, बच्चों पोटेंशियल एनर्जी कैसे निकालते हैं, U is equals to minus G M one M two upon small R. R क्या होता था, दोनों मास के बीच का डिस्टेंस। अच्छा, यहाँ पे देखिए हमारे पास तीन मास हैं, एम वन, एम टू और एक स्मॉल एम। तो हमें gravitation potential एनर्जी, ध्यान से देखिए, सबसे पहले किसके बीच में निकालते हैं, एम वन और स्मॉल एम मास के बीच निकालते हैं gravitation potential एनर्जी। क्या होगी, आप कहोगे, बोलिए, माइनस दोनों मास का product M one multiplied by small M, तो आप कहोगे एम वन एम अपॉन दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है बच्चों, आर बाई टू है, आर बाई टू हो गया, ठीक। फिर माइनस पोटेंशियल एनर्जी किसकी, अभी एक और चीज देखिए, स्मॉल एम मास और एम टू मास, ये दोनों मास के बीच में भी तो पोटेंशियल एनर्जी लग रही होगी। क्लियर हुई बात कि नहीं, कितनी होगी, minus G M two M upon दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है, आर बाई टू है बच्चों। क्लियर? अच्छा, फिर क्या कहोगे, plus initial kinetic energy, initial kinetic energy कितनी होगी भाई, इस स्मॉल एम मास की काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी, हाफ एम वी स्क्वायर, क्या हो जाएगी, हाफ एम वी ई का स्क्वायर, क्योंकि इसकी वेलोसिटी वी ई है। एम वन एम टू की काइनेटिक एनर्जी तो होगी ही नहीं क्योंकि रेस्ट पे होंगे दोनों मास। अच्छा, अब देखिए फाइनल पोटेंशियल एनर्जी, हमें इस मास को कहाँ भेजना है भैया, इन्फिनिटी पे भेजना है। कहाँ भेजना है, इन्फिनिटी पे भेजना है। तो वहां पे पोटेंशियल एनर्जी जीरो हो जाएगी और भैया वहां पे वेलोसिटी जीरो, तो काइनेटिक एनर्जी भी जीरो हो जाएगी। क्लियर हुई बात की नहीं, पक्का? अच्छा, कई बच्चों के मन में यह भी सवाल होगा, हम m1 और m2 का gravitation potential क्यों नहीं रखे? देखिए m1 m का रखें, m2 m का रखें, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी इस m1 m2 का क्यों नहीं रखे? अरे रख के रख देख लो, एक इधर रखोगे एक इधर रखोगे, इनिशियल और फाइनल कट जाएगा, नहीं आता? चलो देख लो। अरे भैया चलो देख लो, इनिशियली m1 m2 की पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी? आप कहोगे भैया माइनस जी एम वन बोलिए एम टू अपॉन दोनों के बीच का डिस्टेंस स्मॉल आर था, क्लियर? तो इन दोनों के बीच में पोटेंशियल एनर्जी इतनी होगी। इसी तरह फाइनल पोटेंशियल एनर्जी तो स्मॉल एम मास की जीरो हुई है, मगर इस एम वन एम टू की तो होगी ना, समझ रहे हो? सिस्टम में ये तो प्रेजेंट होंगे, रख लो, कितनी हो जाएगी minus G M one M two upon distance कितना था स्मॉल आर, ठीक। अब क्यों नहीं रखा था मैंने, इसका कोई मतलब नहीं है, खुद सोचो, इसको इधर से उधर भेजोगे नेगेटिव पॉजिटिव कट जाएगा, वैसे भी खत्म। क्लियर हुई बात की नहीं? तो इसलिए हम हमने एम वन एम टू की पोटेंशियल एनर्जी नहीं रखी थी, जैसे क्वेश्चन नंबर फोर में अर्थ के मास और सन के मास के बीच में पोटेंशियल एनर्जी नहीं रखी थी, उसको इग्नोर कर दो यार, देखो कट जा रहा है। क्लियर हुई बात की नहीं? इससे अच्छा क्या है, मतलब लिखो, कोई मतलब की बात नहीं, हटाओ, लिखो ही मत। क्लियर हो रही बात की नहीं? अच्छा, अब इसको सॉल्व करिए बच्चों, क्या हो जाएगा जरा ध्यान से देखिए। आप यहां से कहोगे क्या हो जाएगा, देखिए ये जो नीचे टू दिख रहा है ये नीचे से ऊपर जाएगा, मल्टीप्लाई में हो जाएगा, तो आप कहोगे, उससे पहले एक और चीज देखिए, स्मॉल एम यहां भी है, स्मॉल एम यहां भी है, स्मॉल एम यहां भी है, कॉमन निकाल लो और जो मल्टीप्लाइड में कॉमन में स्मॉल एम बाहर आएगा उसको नीचे भेज दोगे जीरो के, स्मॉल एम गायब हो जाएगा, तो काट दो स्मॉल एम को, खत्म बात। अब जरा देखिए ये जो नीचे टू है ये नीचे से ऊपर जाएगा, क्या हो जाएगा माइनस टू, क्या हो जाएगा, ध्यान से देखिए, माइनस टू जी एम, बोलिए G M one upon small R, ये हो जाएगा। फिर इधर देखिए minus two G M two upon small R, इधर देखिए क्या हो जाएगा प्लस वी ई का स्क्वायर अपॉन टू हो जाएगा इज इक्वल्स टू जीरो। अब इधर देखिए ध्यान से, अगर मैं ये माइनस और ये माइनस कॉमन निकाल लूं तो क्या होगा, जरा ध्यान से देखिए, यहां से अगर मैं माइनस और माइनस कॉमन निकाल लूंगा तो क्या हो जाएगा, ये माइनस का प्लस हो जाएगा, माइनस बाहर कॉमन निकाल लिया, ये माइनस का प्लस, ये भी माइनस का प्लस, क्लियर। अच्छा, अब जरा ध्यान से देखिए क्या हो जाएगा, आप यहां से कह सकते हो V E square by two, अगर मैं जो ये नेगेटिव वाली चीज है इसको इधर भेज दूं जीरो के पास तो क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा ये पूरी वैल्यू। तो आप कहोगे बोलिए इक्वल्स टू इधर कितना हो जाएगा two G M one upon small R, ठीक। फिर क्या कहोगे इसी तरह plus two G M two upon small R, ठीक है बच्चों। और देखिए क्या हो जाएगा यहां से, देखिए वीई का स्क्वायर इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, क्या क्या कॉमन निकल सकता है, two G upon small R, ये कॉमन निकाल लीजिए तो हो जाएगा टू जी, बोलिए two G upon small R, ये कॉमन निकल गया, M one plus M two, ये कॉमन नहीं रहा, ये ब्रैकेट में रहेगा, ठीक। अरे बोलिए two G upon R common निकाल लिया, बचा क्या ब्रैकेट में M one plus M two. अब इधर देखिए, यहाँ पे जो टू था अपॉन में, ये टू था कि नहीं था, बोलिए, इसको इधर भेज दीजिए मल्टीप्लाई में, तो क्या हो जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ से अंडर रूट, बोलिए स्क्वायर हटाओगे अंडर रूट लगाओगे, क्या हो जाएगा, यहाँ से आप देख सकते हो आपका जो आंसर आएगा वीई की वैल्यू क्या आएगी जल्दी बताइए, वीई आ जाएगा, बोलिए टू मल्टीप्लाइड बाय टू, इसका में से एक पेयर बाहर आएगा, टू बाहर आ जाएगा, तो टू अंडर रूट में क्या बचेगा बताइए बच्चों, G upon small R bracket में M one plus M two. Clear हुई बात कि नहीं, ये बचा। बोलिए समझ गया कि नहीं समझ गए, वीई कितना आ रहा है Escape Velocity, जल्दी बताइए, टू अंडर रूट में जी अपॉन स्मॉल आर और ब्रैकेट में क्या बचा है, M one plus M two. Clear, ये पूरा अंडर रूट है, समझ गए। अरे भाई ये पूरा होल पे अंडर रूट था, टू इंटू टू, उसमें से टू बाहर आ गया, बचा हुआ अंडर रूट में रह गया, बात खत्म। क्लियर, Escape Velocity आ गई है, साइड हो रहे हैं, पहले कॉपी करिए। तो आइए बच्चों सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। इस लेक्चर का बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन भी प्रीवियस ईयर में आया हुआ क्वेश्चन है, आईआईटी 2015 एडवांस लेवल का क्वेश्चन है। क्वेश्चन में हमसे क्या कह रहा है, आइए ध्यान से देखते हैं, बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है। आइए देखिए, क्वेश्चन में हमको एक अर्थ गिवन है जिसका मास कैपिटल एम है, रेडियस कैपिटल आर है, और हमसे क्वेश्चन में कह रहा है इस अर्थ के सरफेस पे एक पार्टिकल रखा है स्मॉल एम मास का, और हमने इस पार्टिकल को we velocity से प्रोजेक्ट कर दिया गया है। ये वी वेलोसिटी Escape Velocity नहीं है, ये मत सोचिएगा ये पार्टिकल इस अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड को एस्केप करके इन्फिनिटी पे पहुंच जाएगा। एक जनरल वेलोसिटी दी है वी, जिसके वजह से ये अपनी एक मैक्सिमम हाइट तक जाएगा। क्वेश्चन में बोला है जब मैक्सिमम हाइट पे ये पहुंच जाएगा तो भैया सीधी सी बात है ये पार्टिकल यहां पहुंच जाएगा और उस समय उसकी वेलोसिटी फाइनल जीरो हो जाएगी। और क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि भाई एक बात और गिवन है, जब ये पार्टिकल इस अर्थ के सरफेस से एच हाइट मैक्सिमम पहुंच चुका है तो वहां पे इसकी acceleration due to gravity g dash कितनी हो गई है, जी बाय फोर हो गई है। अच्छा नोट करिएगा, जी क्या है, acceleration due to gravity at surface of earth. जब ये पार्टिकल अपने अर्थ के सरफेस पे होगा तो इस पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कितनी लगती है, जी लगती है। मगर आपको पता है जब कोई पार्टिकल अर्थ के सरफेस से दूर जाएगा तो acceleration due to gravity change होती है, डिक्रीज हो जाती है। देखिए डिक्रीज भी हो गई है, g dash is equals to g by four, जितनी अर्थ के सरफेस पे होती है उसके चार गुना कम हो गई है। समझ गए? क्वेश्चन में हमसे क्या निकालने को कह रहा है, if escape velocity VE हमको क्या कह रहा है, is equals to v under root n. यहां पे हमको v और Escape Velocity के बीच में एक Relation गिवन है और वहां पे एक वेरिएबल n है, find the value of n निकालने को कह रहा है। कैसे करेंगे आइए ध्यान से देखते हैं बच्चों। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले इस पार्टिकल की जो मैक्सिमम हाइट अचीव हुई है वो निकालनी पड़ेगी। तो आपने एक एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का वेरिएशन पढ़ा था, बोलिए आपने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था क्या, variation of acceleration due to gravity from the surface of earth जब आप किसी एच हाइट पे जाते हैं तो उसके लिए आपने फॉर्मूला डराइव किया था। क्या होता था बोलिए बच्चों, वो होता था formula g dash is equals to g upon one plus h upon r का होल स्क्वायर, ये फॉर्मूला होता था। यहां से आप देख रहे हो जी डैश, ये जी डैश क्या है, जब acceleration due to gravity change हो गई है, जब ये एच हाइट पे पहुंच गया, कितनी है जी बाय फोर। यहां पे जी डैश की वैल्यू जी बाय फोर रखोगे, एच की वैल्यू निकल जाएगी, बात खत्म। मगर कई बच्चे तो ऐसे ही होंगे जिनको समझ में नहीं आ रहा होगा कि ये फॉर्मूला आया कहां से, ये सर ने कब डराइव किया था। अरे भैया जाके देख लो previous lecture, variation of acceleration due to gravity, समझ गए? अरे कोई दिक्कत की बात नहीं, ये फॉर्मूला कहां से आया, डराइव कर दें, डराइव कर दें। चलो देखो बच्चों, अगर ये पार्टिकल अपने अर्थ के सरफेस पे होता तो इस पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कितनी लग रही होती इस समय, बताइए, जी लग रही होती। ये जी कैसे निकालते हैं, आपने पढ़ा था, बोलिए g equals to G capital M upon distance का स्क्वायर, यानी कि कैपिटल आर स्क्वायर। इस पार्टिकल का डिस्टेंस कितना है, स्मॉल are की वैल्यूज बार कैपिटल आर है तो उसका स्क्वायर हो गया, बात खत्म, समझ गया। अच्छा, जब ये पार्टिकल एच हाइट ऊपर चला गया है तो acceleration due to gravity change हो जाएगी, जी डैश कैसे निकालेंगे, तो भैया देखिए क्या हो जाएगा, जी डैश इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, जी एम अपॉन डिस्टेंस का स्क्वायर। भाई डिस्टेंस क्या है इस बार, देखो कैपिटल आर मत रख देना, कैपिटल आर प्लस एच, ये टोटल डिस्टेंस कितना होगा बोलिए, इस अर्थ के सेंटर से देखिए जब ये अपनी मैक्सिमम हाइट पे होगा कितना हो जाएगा, कैपिटल आर जो रेडियस है प्लस एच हाइट, तो यहाँ पे आप कहोगे capital R plus H height का होल स्क्वायर, यानी कि डिस्टेंस का स्क्वायर। क्या ये बात समझ में आई कि नहीं? अच्छा, अब ये यहाँ से ये कैसे बनेगा, देखो यहाँ पे बच्चों g equals to G M upon R square, यहाँ से आप क्या कह सकते हो, आप क्या यहाँ से जी एम की वैल्यू निकाल सकते हो, निकाल सकते हो। क्या हो जाएगी, G M is equals to G capital R square, यहाँ से निकल जाएगा, कुछ नहीं करना, जी एम की जो वैल्यू है small G capital R square यहाँ रख दो, तो यहाँ से आप कह सकते हो G M is equals to हो जाएगा, बोलिए G capital R square upon R plus H का होल स्क्वायर। बोलिए हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? अच्छा, फिर आप चाहो तो यहां से क्या कह सकते हो, यहां से आप कहोगे जी डैश is equals to हो जाएगा जी अपॉन, देखिए जो यहाँ पे आर स्क्वायर है मल्टीप्लाई में ऊपर न्यूमरेटर में, उसको नीचे लिख सकते हो, हाँ लिख सकते हैं, तो आर प्लस एच बोलिए इस पे होल स्क्वायर है बच्चों, यहाँ पे भी आ जाएगा ये आर, हमने डायरेक्ट लिख लिया, अरे आर स्क्वायर था, नीचे आर प्लस एच स्क्वायर है, तो ये होल स्क्वायर हमने पूरा लगा दिया टोटल पे। हो सकता है, हाँ हो सकता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। फिर आप यहां से कहोगे G dash is equals to G, देखिए आर अपॉन आर कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, one plus H upon R हो जाएगा कितना, बोलिए एच अपॉन आर हो जाएगा, यहां से होल स्क्वायर है, बात खत्म। देखिए ये फॉर्मूला डराइव कर दिया हमने, क्लियर हुई बात की नहीं? अब कुछ नहीं करना, अरे ये डेरिवेशन जरूरी नहीं थी, ये फॉर्मूला रटा होना चाहिए भाई, नहीं रटा तो कर लो, ठीक। चलो अब आइए देखिए यहाँ पे क्या करना है हमको, क्वेश्चन में जी डैश की वैल्यू गिवन है जी बाय फोर, रख दीजिए यहाँ पे, क्या हो जाएगा बोलिए, G by four is equals to G upon one plus H upon capital R पे होल स्क्वायर। देखिए यहाँ से वन कट जाएगा जी जी, वन बाय फोर यहाँ बचा है। देखिए यहाँ पे आप क्या करिए, one plus H upon R का होल स्क्वायर, इसको इधर भेज दीजिए, बोलिए इसको इधर भेज दीजिए, और फोर को इधर भेज दीजिए, तो आप कह सकते हो one plus H upon R का whole square is equals to, इस फोर को इधर भेजो मल्टीप्लाई में, यहाँ वन होगा ना तो फोर हो जाएगा। फिर यहाँ से स्क्वायर हटाओगे, इस पर अंडर रूट लगाओगे तो बोलिए यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे आपका आ जाएगा, इसकी वैल्यू टू आ जाएगी। कितनी आ जाएगी, टू आ जाएगी, ठीक है। इस ब्रैकेट को डालो, कोई मतलब की बात नहीं है। अब देखिए वन को इधर भेज दिए, कितना हो जाएगा, h upon r is equals to, इधर भेजोगे वन हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक। एच की वैल्यू क्या हो जाएगी, आर को भेज दो, वन से मल्टीप्लाई कर दो, तो आप कह सकते हो एच इज इक्वल्स टू कितना आ जाएगा यहाँ से, h is equals to capital R आ जाएगा। यानी कि जो हाइट होगी इस अर्थ के सरफेस पे जब ये पहुंच जाएगा मैक्सिमम हाइट, उसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, रेडियस ऑफ अर्थ के बराबर आ जाएगी कैपिटल आर। चलो अब यहाँ क्वेश्चन आसान हो गया। अब देखिए क्या करना है, मिटा दें, बोलिए, अरे भाई मिटा दें, चलो ये डेरिवेशन भी मिटा देते हैं। चलिए देखिए बच्चों, अगर आप सोच रहे हैं कि यहां पे हम ये वाला फॉर्मूला लगा दें, बोलिए v square is equals to u square plus two A S. अरे भाई आपको सोच रहे होगे final velocity v equal to zero पता है, इनिशियल वेलोसिटी यू स्क्वायर कितना है v, बोलिए यू की वैल्यू क्या होगी, v होगी। आप सोच रहे होगे s पता है, h कैपिटल आर, तो यहां पे हम बोलिए, मगर नोट करिएगा यहां पे हमको ये नहीं पता, बोलिए, अरे सोचो भैया यहाँ पे जो a है ये कांस्टेंट नहीं है, क्या है, not constant, acceleration due to gravity change हो रही ना, तो ये फॉर्मूला यूज नहीं कर सकते। S यानी कि h निकालने के लिए हम इस फॉर्मूले को यूज नहीं कर सकते। क्लियर हुई बात की नहीं? अरे एस क्या है, डिस्प्लेसमेंट, जो यहां से डिस्प्लेसमेंट हुआ एच हाइट, वो आर सोच रहे हो यहां से भी निकल सकता था, इस फॉर्मूले से नहीं निकल सकता, क्योंकि यहाँ पे ए जो एक्सेलरेशन है, acceleration due to gravity change हो रही है। ये फॉर्मूला तभी लगता है जब acceleration due to gravity constant होती है, एक्सेलरेशन कांस्टेंट होता है। क्लियर? बोलिए बच्चों, ठीक है। अच्छा यहाँ पे हम देख सकते हैं एच की वैल्यू कैपिटल आर आ गई है। अच्छा अब यहाँ पे क्या करना पड़ेगा हमें, देखिए हमें यहाँ पे Escape Velocity देखिए यहाँ से, यहाँ पे हम कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी लगा सकते हैं, हाँ लगा सकते हैं। इनिशियली जब ये अर्थ के सरफेस पे था, फाइनली जब ये यहाँ था, दोनों के बीच में कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी लगा दीजिए। यू आई प्लस बोलिए K I plus equals to final potential energy plus final kinetic energy, पता होगा ये सब तो। अब देखिए इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी, देखिए हम्म आइए इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी जब ये अर्थ के सरफेस पे था तो इन दोनों के बीच में पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी, minus G capital M small M upon distance capital R. अरे भाई ये कैपिटल एम अर्थ का मास और ये पार्टिकल का mass capital M small M, और इन दोनों के बीच का डिस्टेंस पोटेंशियल एनर्जी हो गई। क्लियर? अच्छा कोई दिक्कत की बात नहीं है। इनिशियली इसके पास we velocity थी स्मॉल एम के पास, तो क्या कहोगे, plus kinetic energy half M V square is equals to final potential energy, final potential energy. इस बार फाइनल पोटेंशियल एनर्जी जीरो मत रख देना। अरे भैया फाइनल पोटेंशियल एनर्जी एस्केप थोड़ी ना कर गया है। हाँ, अब देखिए फाइनल पोटेंशियल एनर्जी कैसे निकालोगे बताइए, कैसे निकालोगे? देखिए पार्टिकल ये है, स्मॉल एम मास है, अर्थ के सेंटर से देखिए इस पार्टिकल का मास जब ये अपनी मैक्सिमम हाइट पे पहुंच गया, यहां से कितना हो जाएगा, आर प्लस आर कितना हो जाएगा, टू आर हो जाएगा। डिस्टेंस पता है इन दोनों के बीच में टू आर, लगा दो, क्या होता है फॉर्मूला, माइनस जी, दो एम है, दो मास है, एक कैपिटल एम स्मॉल एम, ठीक, कैपिटल एम स्मॉल एम, दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है, टू आर। कैसे हुआ टू आर? अरे देखो, अरे भाई ये आर और ये एच हाइट कितनी है, कैपिटल आर ही तो है, तो आर प्लस आर, देखिए ये आर है और ये डिस्टेंस भी कितना है, आर है, तो R plus R total distance कितना हो गया, टू आर हो गया। क्लियर, फाइनल पोटेंशियल एनर्जी हो गई। फाइनल काइनेटिक एनर्जी, हाँ भाई जब मैक्सिमम हाइट पे पहुंचा फाइनल वेलोसिटी जीरो गई, काइनेटिक एनर्जी फाइनल वाली ये तो जीरो रहेगी, ठीक है। अब जरा देखिए ध्यान से क्या होगा, स्मॉल एम स्मॉल एम मर जाएगा, यहां पे आप कहोगे क्या, बोलिए V square by two is equal to क्या हो जाएगा, इधर है ध्यान से देखिए minus G M upon capital R, इसको इधर भेज दो तो जाएगा प्लस में G M upon capital R और इधर माइनस में पहले से है G capital M upon two R, ठीक है, समझ गए। ऐसा नहीं लग रहा कि ये वन है और ये हाफ है इसका, तो आप क्या कह सकते हो, हाफ ही आएगा, यानी कि half G M upon R, ठीक। यहां से आप कहोगे वी स्क्वायर अपॉन टू, देखिए टू से टू मर जाएगा, वी कितना आ जाएगा, वी देखिए यहां से आप कह सकते हो v इक्वल्स टू आ जाएगा, बोलिए आ जाएगा G M upon capital R, और यहाँ पे स्क्वायर था उसकी वजह से अंडर रूट लग जाएगा। क्लियर? अच्छा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। हमें यहाँ से एन निकालना है, कैसे निकालोगे? देखिए हमें v पता चल गया, पता है, अच्छा कोई दिक्कत की बात नहीं है। आपको Escape Velocity भी तो पता हो, Escape Velocity कैसे निकालते हैं? अरे भैया कुछ नहीं, Escape Velocity कैसे निकालते हैं, वो होता है अंडर रूट में बोलिए G M upon capital R, भाई टू भी होता है, सॉरी कितना होता है, two G M upon capital R, ये फॉर्मूला होता है। कुछ नहीं करना आपको, डिवाइड कर दो इन दोनों को, आप क्या करो डिवाइड कर दो, तो क्या मिलेगा जरा ध्यान से देखिए, बनेगा यहाँ से G M G M cancel हो जाएगा, आर आर कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ से कहोगे वी बाई ई, बोलिए V upon V E is equals to कितना हो जाएगा, हम्म, हाँ ये हो जाएगा वन बाय अंडर रूट टू, क्या हो जाएगा one by under root two. तो आप देखिए क्या बन जाएगा यहाँ से, वी ई इक्वल्स टू मिल जाएगा क्या, बोलिए, वी को उधर भेज दिया, अंडर रूट टू को इधर भेज दिया, तो हो जाएगा बोलिए वी अंडर रूट टू। ठीक है, ये Relation बना वी और Escape Velocity में, ये बना। अब जरा इस इक्वेशन को देखिए क्या था, V E equals to V under root N. अरे कुछ नहीं, V E equals to V under root N, तो भैया रिप्लेस कर दो। अरे जैसे यहाँ देख रहे हो वी की जगह वी ई है, वी ई की जगह वी ई है, वी की जगह वी है, अंडर रूट एन की जगह क्या होगा, टू, टू ही तो होगा। तो यहाँ से आप कहोगे एन की वैल्यू क्या है, टू है। समझ गए? बोलिए कौन सा ऑप्शन होगा, सेकंड ऑप्शन होगा। आई होप आपने इस क्वेश्चन को अच्छे से एंजॉय किया होगा। कॉपी करिए, साइड हो रहे हैं। तो चलिए बच्चों खत्म करते हैं इस लेक्चर को। आई होप आपने इस लेक्चर को बहुत ही अच्छे से एंजॉय किया है। जितने क्वेश्चन बन सकते थे ऑल टाइप ऑफ क्वेश्चन कराने का वादा मैंने पूरा किया है। तो चलिए खत्म करते हैं इस लेक्चर को एक शायरी से, ध्यान से सुनिएगा सभी बच्चे। सोचा तुम्हारे लिए तड़पना छोड़ देंगे, सोचा तुम्हारे लिए तड़पना छोड़ देंगे, फिर सोचा तुम्हारे लिए तरसना छोड़ देंगे। दिल से कहा ए दिल भूल जा उसे, दिल ने कहा अगर कहा दोबारा तो कसम खुदा की धड़कना छोड़ देंगे। तो चलिए पढ़ाई करते रहें, ऑल द वेरी बेस्ट। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Till then tata bye bye see you.